क्योंकि फिर वो एक कंफर्ट जोन हो जाता। रेस्ट मोड कुछ दिन अच्छे लगते हैं, इतने लंबे समय तक फिर आपको आदत पड़ जाएगी उस चीज़ के लिए। और फिर कोई अगर कंपटीशन सामने आया, फिर कोई स्ट्रगल सामने आया, फिर कोई चैलेंज सामने आया, तो आप उसका सामना नहीं कर पाएंगे। तो कीप चैलेंजिंग योरसेल्फ, नई चीज़ें सीखते रहिए, नई चीज़ें पढ़ते रहिए, कुछ ना कुछ बनाते रहिए, तो इससे भी कॉन्फिडेंस पैदा होता है कि आप कुछ ना कुछ करने के काबिल हैं।
हम्म।
विनाश काले विपरीत बुद्धि मेरे लिए कि जब ईगो आता है इंसान में तो अच्छे से अच्छी चीज़ को भी अंत में ले आता है कि ये तो मेरे ही समय पर मुझे मिलना चाहिए, क्योंकि यही चीज़ आपको कर्म योग सिखाता है।
हम्म। ट्रू।
फल की चिंता का मतलब क्या है कि फल की चिंता मत कर, क्योंकि फल की चिंता जब होती है तब आप एक टाइम पीरियड बांध देते हैं कि ये तो इसमें ही होना चाहिए, नहीं हुआ तब तो मैं छोड़ दूंगा।
हम्म। एक ऐसा व्यक्तित्व जिसे लाखों की संख्या में उनके फॉलोवर्स उन्हें सुनने आते हैं, लेकिन खास बात यह थी कि जब वो हमारे यहाँ पॉडकास्ट के लिए आई, उन्होंने उनके इस बड़े व्यक्तित्व का एहसास हमें होने तक नहीं दिया। उनकी सादगी हमारे दिल को छू गई। उन्होंने जिस बेबाकी से हमारे प्रश्नों का जवाब दिया वो काबिल तारीफ है। जी हां, मैं बात कर रहा हूं none other than the motivational speaker, the spiritual orator jaya kishori ji की, जिनके दो रूप हमें इस पॉडकास्ट में देखने को मिले। पहला अ स्पिरिचुअल गुरु एंड दूसरा नॉर्मल पर्सन। और अगर आप भी उनके इस दोनों रूपों से रूबरू होना चाहते हैं तो आपको ये पॉडकास्ट जरूर देखना चाहिए। Let's welcome the dynamic personality jaya kishori ji on the most unfiltered podcast with A2. Jaya ji, सबसे पहले स्वागत है आपका A2 motivation के पॉडकास्ट में, जिसका नाम है tanza talks. अब सवालों का you know सिलसिला शुरू करते हैं।
जी।
मैं थोड़ा नर्वस हूँ because you know इतने बड़े इन्फ्लुएंसर, मुझे लगता है कि आपको धार्मिक गुरु कहना गलत नहीं होगा। आज के प्रोस्पेक्ट में बहुत लोग आपको मानते हैं, पर मैं जितना पढ़ा हूँ, जितना सुना हूँ आपके बारे में, मेरा पहला सवाल उसी से रिलेटेड है। इतनी छोटी उम्र में मैंने अभी सुना कि आप सिर्फ 6 साल की उम्र से स्पिरिचुअलिटी में, आध्यात्म में है। जनरली आज का यूथ आध्यात्म को समझता तक नहीं है, आपने 6 साल की उम्र से ही शुरू कर लिया, ये कैसे हुआ? वो journey थोड़ा आप बताइए प्लीज़।
journey की शुरुआत परिवार से ही हुई कि मेरे घर का माहौल हमेशा से बहुत स्पिरिचुअल, बहुत रिलीजियस था। हम सभी शाम को हनुमान चालीसा एक साथ करते थे, हफ्ते में एक दिन कीर्तन करते थे। तो उस वजह से मेरा झुकाव हमेशा इसी ओर रहा और उस झुकाव को मेरे माता-पिता ने प्रोत्साहन दिया और उस वजह से छः साल की उम्र से मैंने शुरुआत की, पहले भजनों से की, फिर कथाओं से की, फिर अब मोटिवेशनल सेशंस की ओर।
हम्म।
तो वो journey रुकी नहीं है अभी तक एंड I hope आगे भी ना रुके, कुछ ना कुछ नया होता रहे।
तो यही एक journey है जिसमें बस परिवार का माहौल, उनकी कहानियाँ, उनकी बातें, जिन्होंने एक इंटरेस्ट बचपन में ही जगा दिया था आध्यात्मिकता की ओर, और शायद उसी ने मुझे हेल्प किया आज इस जगह पर खड़े होने के लिए।
हम्म, दूसरा सवाल इसी से रिलेटेड है, वह भी जब आप ये बता रहे थे मुझे कि आपके parents ने इस चीज़ के लिए आपको support किया, तो उनके दिमाग में ये नहीं आया कि अभी बच्ची है, इसकी पढ़ाई रह जाएगी अगर इन सब चीज़ों में पड़ गई तो, और, और ये भी जानना चाहते हैं कि आपने अगर उन्होंने इस चीज़ में भी support किया तो आपका स्टडीज़ कैसे कंप्लीट हुआ?
उन्होंने पूरा बैलेंस रखा और ग्रेजुएशन डिग्री तो मुझे लेनी ही थी, तो मैंने बीकॉम तक की पढ़ाई की है और तब तक अ, मेरे parents ने मेरा बहुत support किया, पढ़ने में भी उतना ही support किया कि मेरे साथ-साथ वो भी पढ़ते थे, जो आध्यात्मिक किताबें हम पढ़ते हैं, रिलीजियस बुक्स पढ़ते हैं, तो वो भी पढ़ते थे, मुझे समझाते थे, क्योंकि मेरे पास थोड़ा कम टाइम था आज के हिसाब से कि मैं कंटिन्यूअसली पूरा समय अपना उसको दे पाऊँ, तो वो भी पढ़ते थे, वो मुझे बेस्ट पार्ट्स निकाल के ला के देते थे कि ये तुम पढ़ सकती हो।
ओके। ओके। हम्म। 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 हम्म।
और फिर स्कूल के साथ भी उन्होंने पूरा स्कूल कॉलेज में मेरा support किया, उस चीज़ में भी मुझे पढ़ाना, ट्यूशन्स लगाना, ट्रैवलिंग भी अगर हो रही है तो उसको कैसे ईज़ में रखना ताकि मुझे दिक्कत ना आए, ये पूरा ध्यान उन्होंने रखा।
हम्म।
तो एक बैलेंस बनाकर वो चले। और जैसा मुझे लगता है हर किसी के लाइफ में एक struggling period आता है। अ, कई लोग हैं जो मैं जिस अभी एज में हूँ उस एज में अब struggle करेंगे, मैंने बचपन में कर लिया <laughs> वो struggle, तो एक पीरियड है बस स्ट्रगलिंग का, तो मेरा वो पीरियड बचपन में आ गया था, जिस वजह से अभी मैं अच्छे से काम कर पा रही हूँ और जो चीज़ें मुझे शायद अभी सीखनी चाहिए वो मैंने उसी वक्त सीख ली।
हम्म। हम्म।
तो चाहे वो रिजेक्शंस देखना हो, फेलियर्स हैंडल करना हो, उनसे सीख लेना हो, ये मैंने काफ़ी young age में देख लिया था।
हम्म। हम्म। ओके, तो ये तो काफ़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट निकल के आता है कि आप इतने शांत हैं, इतने काम हैं, struggle जो आपने बोला, तो पहले तो हम ये जानना चाहेंगे किस तरह का struggle आपने फेस किया और दूसरा उससे आप ओवरकम कैसे हुए, बाहर कैसे निकले?
Struggle इस स्टार्टिंग में देखिए कोई भी फील्ड फील्ड होती है तो, और कंपटीशन भी बहुत होता है, आपके आसपास लोग होते हैं और क्योंकि आप नए हैं तो आपको उतने मौके नहीं दिए जाते, आप बच्चे हैं तो आपको इतना सीरियसली नहीं लिया जाता।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये चीज़ें एक तरीके से मेरे लिए बहुत struggle करने का ही तरीका था मेरा कि आप कोशिश कर रहे हैं सीरियस होने की, अपना काम अच्छे से करने की, और आपको उतना सीरियसली लिया नहीं जा रहा।
ओके। हम्म। हम्म।
और हम जो दूसरा struggle मैं मानती हूँ अपने लाइफ का कि बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड से है, तो इतना भी हम नहीं कर सकते थे कि ऑल टाइम फ़्लाइट्स की journey हो पाए, तो ट्रेन्स में जाते थे और स्कूल मिस ना हो इस चीज़ का ध्यान हमेशा रखा जाता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वीकेंड्स में ही या समर वेकेशंस में होता था, और अगर वापस स्कूल आना है तो मोस्टली जर्नीज ऐसी होती थी कि पाँच साढ़े पाँच बजे हम अपने जगह घर पहुंचते थे, स्टेशन पहुंचते थे और ट्रेन में ही ड्रेस अप करके स्कूल के लिए डायरेक्टली स्कूल जाते थे।
हम्म। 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 हम्म।
तो रात की नींद कई बार ठीक से होती नहीं है, पर आपको स्कूल भी अटेंड करना पड़ता है।
हम्म। हम्म।
आने के बाद भी ट्यूशन्स होते हैं, प्रोजेक्ट्स होते हैं जो आज के टाइम पे बहुत हो गए हैं बच्चों के लिए।
हम्म।
तो ये सब होता रहता है। और सबसे बड़ी journey I would say जब मैंने अपनी श्रीमद् भागवत कथा तैयार की थी, सेवन डेज़ की होती है वो, सात दिन की, तब मेरा बोर्ड्स था ट्वेल्थ का।
हम्म। ओके।
तो मुझे लगता है कि वो एक साल ही मेरी ज़िंदगी का सबसे कठिन साल था, जब मैं दो बहुत बड़ी चीज़ें कर रही थी।
हम्म। हम्म।
तो ठीक है, वो journey निकल गई, लेकिन उस चीज़ ने मुझे बहुत कुछ सिखाया। पहला चीज़ बैलेंस करना सिखाया कि दो इम्पॉर्टेंट चीज़ों को आप कैसे बैलेंस करते हैं, लेकिन प्रायोरिटी भी क्या है वो भी आपको समझा देती है कि आपकी प्रायोरिटी क्या है, उसको कैसे आपको आगे रखना है, लेकिन बाकी चीज़ों को नज़रअंदाज नहीं करना है।
हम्म। एग्जैक्टली। हम्म।
तो ये सारी मैच्योरिटी और फेलियर्स को हैंडल करना, उस वक्त उससे सीख लेना कि मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ही अजीब होगा, पर बचपन में जब मैं इन चीज़ों को देखती थी, इंसल्ट्स या rejection ये सब हैंडल करती थी, तो मेरा कंप्लेन हमेशा भगवान से होता था, ना कि किसी और से।
हम्म। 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 हम्म।
मुझे उनसे पूछती थी कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, और क्यों कर रहे हैं का मतलब ही कि आप रीज़न जानना चाहते हैं, तो रीज़न ही आपको एक लेसन की ओर लेकर जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये चीज़ें मेरे साथ क्योंकि बहुत young age में हुई, तो अब मुझे इन चीज़ों से ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता।
हम्म।
कोई भी फेलियर आए तो मैं तुरंत लेसन की ओर मुड़ जाती हूँ कि नहीं, बाकी अपसेट होना ये चीज़ें होती रहेगी, पर ये अभी सिखाना क्या चाह रहा है इस पे फोकस करो और सोल्यूशन निकालो और आगे बढ़ो।
हम्म।
तो ये मुझे उस चीज़ों की वजह से मिला है।
हम्म। एक बात दावे के साथ कह सकता हूँ, जो लोग बच्ची समझ के <laughs> इग्नोर कर रहे थे या सीरियसली नहीं ले रहे थे, आज वो कहीं ना कहीं सोचते होंगे कि हमने क्या किया।
बट thank you, नहीं लिया आपने, क्योंकि उसी वजह से मुझे इतनी सीख मिली।
हम्म।
तो कई बार जैसा मैंने कहा लेसन्स है ये भी, कि वो भी भगवान के लेसन्स है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हर हर चीज़ को पॉजिटिवली लेने का मतलब यही होता है कि पॉजिटिव का मतलब ये नहीं कि चोट लगी तब भी हम ये कहें कि नहीं लगी, नहीं लगी, नहीं नहीं लगी है, क्यों लगी है ये सोचो कि क्या मैं तेज़ चल रहा था या मैं ज़ोर से दौड़ रहा था या मैं ठीक तरीके से मैंने चीज़ों को, रास्ते को नहीं समझा है, ये समझो।
हम्म। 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 हम्म।
पॉजिटिव होना नहीं कि जो हुआ उसको नकार दो।
हम्म।
पॉजिटिविटीज़ कि जो नेगेटिव भी हुआ है वो क्यों हुआ है उसकी तरफ अपना ध्यान मोड़ो।
हम्म। तो अ, क्या मैं ठीक हूँ? आप मुझे बताइएगा कि 6 साल की उम्र में एज अ हॉबी आपने अ, Adhyatma को ज्वाइन किया अ, क्योंकि आपको अच्छा लगता था, बट इवेंचुअली आपने इसको अपना करियर बनाने का सोचा।
जी। जी।
तो मैं अगर ठीक हूँ तो मैं ये भी जानना चाहता हूँ, struggling period में जो आपको लोग सीरियसली नहीं लेते थे वो लोग कौन थे? आई मीन उनका प्रोफेशन क्या था कि आप यार
प्रोफेशन जो आपको बुला रहे हैं काम करने के लिए, तो
अच्छा नहीं, अ, आप because आप रिलीजियस वर्क्स में अलाइन थी, आप अ, गीता के पाठ करती थी, तो जो दूसरे गीता के पाठ करते थे वो आपको अपोज करते थे, क्या सीन था वो जानना था मुझे।
हम्म।
नहीं, देखिए टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं किसी का भी नाम लेना नहीं चाहूँगी और मैं शुरुआत में मैंने गीता के पाठ नहीं, मैंने भजनों से शुरुआत की थी।
जी। जी।
और भी कई तरीके होते थे, हम कहीं फंक्शंस में भी जाते थे। तो आपके आस-पास के लोग होते हैं, आपको जो बुला रहे हैं उनमें से कई लोग होते हैं और जो मुझे ऐसा लगता है कि ये ह्यूमन नेचर है कि कहते हैं ना कि उगते हुए सूरज को हर कोई सलाम करता है।
हम्म। ओके। हम्म। हम्म। एग्जैक्टली।
तो शुरुआत में आपको नहीं किया जाता एंड अगर आप उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लो, तो मुझे लगता है कि वो struggling period इतना टफ नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
तो मैंने इस चीज़ को मान लिया था कि इट्स ओके, ये नॉर्मल है।
हम्म। हम्म।
अभी आपने इतना कुछ शायद नहीं किया है, इस फील्ड को आपने इतना आपका योगदान नहीं है कि लोग आपको इतना सीरियसली ले, तो आप योगदान दीजिए, आप इतना काम करिए इस फील्ड के लिए कि तब आपको जाके लोग बोले कि हाँ इसने काम किया है।
हम्म। हम्म। एग्जैक्टली।
तो अभी आपने इतना नहीं किया तो आप क्यों चाह रहे हैं कि आइए सब मुझे रिस्पेक्ट करिए, सब मेरा, तो इट्स ओके, कोई बात नहीं।
हम्म।
तो मेरी ये थिंकिंग है कि जब तक आप उस जगह को उतना योगदान नहीं देते हैं, आपको वापसी भी नहीं मिलती है।
हम्म।
बट हाँ, कुछ चीज़ें हैं कि जब आप नए लोग आ रहे हैं तो आपको थोड़ा काइंड होना चाहिए।
हम्म।
तो ये दूसरी सीख मैं दूसरी तरफ भी देना चाहूँगी और ये किसी भी फील्ड में है।
एग्जैक्ट हम्म।
टू बी वेरी ऑनेस्ट ऐसा नहीं है कि आप रिलीजियस फील्ड की बात करें तो वहाँ पर क्या डिसिप्लिन नहीं होता है काम को लेकर, या अगर आप प्रोफेशनली कुछ काम कर रहे हैं तो उस प्रोफेशन को लेकर लोग प्रोफेशनल नहीं होते, सब होते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो उनकी भी एक रीति रिवाज है, उनका भी एक तरीका है काम करने का।
हम्म।
बट हाँ, हर काम में, चाहे ऑफिस है, रिलीजियस फील्ड है, स्पिरिचुअल फील्ड है, कहीं भी है, बी काइंड।
हम्म। हम्म।
ये बहुत ही नॉर्मल चीज़ है, इसमें आपका पैसा भी नहीं लगता, इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती।
हम्म। हम्म।
It's a very normal thing कि आप लोगों को लेकर थोड़े काइंड हो जाइए और आप दुनिया को एक अच्छी जगह ही बना रहे हैं रहने के लिए।
hmm. हम्म। हम्म।
That's it.
Exactly, exactly. एक बात मैं बोलना चाहता हूँ कि मैं बहुत सारे पॉडकास्ट किए हैं, बहुत सारे लोगों के साथ मिला हूँ मैं। हिंदी भाषा जो हमारी है बहुत ही स्वीट है, बहुत अच्छी भाषा है। लोग बहुत कम इसको अच्छे से एक्सप्रेस करना जानते हैं और ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आपके शब्द बहुत सुलझे हुए हैं। बहुत कम लोग इतने you know expressively Hindi को बोल सकते हैं, तो ये तो मानना पड़ेगा।
जी।
तो मेरा इंटरेस्ट इस चीज़ में भी है कि आपने जब ग्रेजुएशन के लिए अपना फील्ड चुना तो वो फील्ड क्या था?
बी कॉम कॉमर्स ही चुना था मैंने।
अच्छा, तो आपने उसमें कोई अच्छा बीकॉम में चले गए।
जी।
ये तो बहुत अमेजिंग है कि आप हम्म।
टू बी वेरी ऑनेस्ट देखिए मुझे डिग्री लेनी थी और क्योंकि मैं अपना दूसरा काम कर रही थी, तो यहाँ पर अ, मुझे नहीं लगा था कि मुझे इंटरेस्ट की ओर ध्यान देना है, तो मेरा ध्यान एक्चुअली मेरे दोस्तों की तरफ था कि वो कौन-सा फ़ील्ड चुन रहे हैं, कि मुझे तो एक बैलेंस बना के काम करना है क्योंकि बाकी मेरी पढ़ाई तो कहीं और चल रही है और बहुत सीरियसली चल रही है।
हाँ। कर रही थी, ठीक है। हम्म। ओके। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म,
तो पर लास्ट में मुझे लगा, पता चला कि बहुत ही मेहनत लगी मुझे मैं कोई और फील्ड ले सकती थी जहाँ एक बैलेंस इजीली बन सकता था जो मेरे ही फील्ड से रिलेटेड होता, बट दोस्त भी दोस्त होते हैं, तो मैंने दोस्तों के चक्कर में ये बीकॉम फील्ड चुना कि वो जिस फील्ड में, जो जिस कॉलेज में जाएंगे वहीं जाऊँ, ताकि, क्योंकि मेरी कॉलेज लाइफ प्रॉपरली नहीं हुई।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैंने जिस कॉलेज को वहाँ पे जनरली आप एग्ज़ाम देने ही जाते थे, रोज़ रोज़ कॉलेज नहीं जाते थे, क्योंकि स्कूल लाइफ मैंने बहुत रेगुलर वे में की है और उसमें भी मुझे बहुत दिक्कत होती थी क्योंकि मैं कंटिन्यूसली ट्रैवल करती थी, टीचर से डांट भी बहुत पड़ती थी और आप उस वक्त नहीं समझा सकते कि आपकी एज भी छोटी है, आपको नहीं पता अब यहाँ भी लोग सीरियसली लेंगे कि नहीं उस बात को।
हम्म। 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 हम्म।
आई वाज टू स्कैर्ड ये बताने को कि मैं क्या करती हूँ या मैं अच्छा काम कर रही हूँ, और इस वजह से थोड़ा भी जो डिसबैलेंस बन रहा है तो बहुत डांट भी पड़ती थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस वजह से मैंने कॉलेज के लिए अपने पेरेंट्स को बोल दिया था कि अब कॉलेज ऐसा हो जहाँ मुझे रेगुलरली ना जाना पड़े, थोड़ा ईज रहे, मैं पढ़ाई, ए, कोई ज़रूरी क्लासेस है जाऊँ, एग्ज़ाम्स है तब जाऊँ, अदरवाइज़ नहीं।
हम्म। हम्म। एग्जैक्टली। हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस वक्त मेरा मन था कि उतने दिनों में भी I want कि कोई ऐसे आसपास हो जिनको मैं जानती हूँ, क्योंकि आप कंटिन्यूसली नहीं जान रहे हो तो आप दोस्त बनाएंगे नहीं, तो आप उन्हीं के व-, बीच जाइए जो ऑलरेडी दोस्त हैं।
हम्म। हम्म। एग्जैक्टली। हम्म।
तो इस वजह से मैंने बीकॉम चुना।
मैं यही सोच रहा था, मैंने कहा आसान तो आर्ट्स होता है, आज तक यही सुनते आए थे। <laughs> इन्होंने फील्ड दूसरा चूज करना, कॉमर्स में आए। कॉमर्स में आए, आप, आपको लगता है कि मैंने जो ग्रेजुएशन किया वो कहीं मुझे काम आ रही है या फिर ठीक है नहीं लगता है ना ऐसी किया है, वेस्ट हो गया?
हाँ, ए-, नहीं, I think वो बैलेंस बनाने के चक्कर में मेरे लिए बहुत हेल्पफुल हुआ, क्योंकि वो दो अलग फील्ड था और मल्टीटास्किंग हुई मेरे लिए एक, कि दिमाग दो तरफ चल रहा है, एक तरफ पूरी तरीके से कॉमर्स में चले जाते हैं, एक तरफ पूरा अध्यात्म में चले जाते हैं, लेकिन आपको दिमाग बैक टू नॉर्मल वापस कॉलेज में कोई काम है तो लाना पड़ता है।
हम्म। चक्कर। हम्म। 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 हम्म।
तो ये शायद मुझे बहुत हेल्प किया और आज के टाइम पे मैं मल्टीटास्क अच्छे से कर पाती हूँ, मुझे दिक्कत नहीं होती।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो शायद हर काम आपको कोई ना कोई लेसन तो देकर जाता है, वेस्ट तो I don't think कुछ भी होता है।
एग्जैक्टली। वो दिख रहा है ना एक्चुअली, you know, आपका मन कॉमर्स की तरफ जब जा रहा है तो मोह माया की तरफ लेके जा रहा है, <laughs> पैसा।
<laughs>
ऑब्वियसली आपने बैलेंस बना के रखा, आध्यात्म की तरफ भी उतने ही हूँ। मेरा अगला सवाल आध्यात्म को लेके है। आपको लगता है इंडिया में यूथ, अ, आध्यात्म को बहुत अंडररेट करके चलता है, समझता ही नहीं है Spirituality को?
यूथ के लिए डायरेक्टली नहीं कहूँगी मैं, क्योंकि मेरे लाइफ में Spirituality का एक बहुत बड़ा रोल मेरे पेरेंट्स ने निभाया है।
हम्म।
तो ये पेरेंटिंग पे बहुत ज़्यादा निर्भर करता है, क्योंकि पेरेंट्स भी कई हद तक बच्चों को छोटी उम्र में Spirituality में डालते नहीं हैं।
हम्म। हम्म।
फर्स्ट डर कि वो बिल्कुल ही Spirituality में ना चला जाए।
हम्म।
सेकंड, उनको लगता है कि अभी थोड़ी उम्र है, अभी तो खेल कूद की उम्र है, अभी जब अच्छी खासी उम्र आएगी तब करेंगे।
हम्म।
पर मेरा मानना ऐसा है कि स्पिरिचुअलिटी आपको बहुत काम बनाता है, एक बहुत अच्छा सोचने का पर्सपेक्टिव देता है लाइफ को, एक लार्जर स्केल में आपको काम करने की सोच देता है।
हम्म। हम्म।
और लार्जर स्केल का मतलब है जब आप सिर्फ अपने बारे में नहीं सोच रहे हैं, आप अपने हर काम में दो तीन बार सोच रहे हैं कि ये करने से क्या होगा, क्या प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, क्या अच्छा हो सकता है, एडवांटेजेस क्या है, डिसएडवांटेजेस क्या है, दुनिया के लिए कितना अच्छा है, ये स्पिरिचुअलिटी सिखाता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो I think इसकी ज़रूरत तो सबसे ज़्यादा आज की यूथ को है, क्योंकि उनकी लाइफ में कंपटीशन बहुत है, हद से ज़्यादा है।
हम्म।
ये मेरे पेरेंट्स भी मानते हैं कि जिस तरीके से पढ़ाई में भी आज कंपटीशन है, आज, आज के कॉलेजेस में 98, 99 कट ऑफ है।
एग्जैक्टली। हम्म। हम्म।
I don't know हमारे बच्चे होंगे तब कट ऑफ क्या होगा।
hmm. पता नहीं, सौ से ऊपर शायद।
तो सीरियसली कि अब इतना कंपटीशन है तो बच्चा एज इट इज़ बहुत ज़्यादा मेस्ड अप है, पीयर प्रेशर है और ऑल टाइम कंपैरिजन है।
हम्म। हम्म।
तो ये तो बेस्ट एज है स्पिरिचुअलिटी के लिए, क्योंकि वो जितनी प्रॉब्लम्स का भी सामना कर रहा है उतनी एज में जाके I don't think उसके पास इतने प्रॉब्लम्स होंगे, चाहे शायद वो रिटायरमेंट में होगा या आराम के मोड में होंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो एज तो यूथ ही होनी चाहिए।
हम्म।
और इसको अगर मैं भगवान से भी जोड़ूँ तो मैं हमेशा कहती हूँ अपनी कथाओं में कि जब आप भगवान को फूल चढ़ाते हैं तो आप एक दो दिन पहले का चढ़ाते हैं या दस पं-, पंद्रह दिन पहले का चढ़ाते हैं, रिएक्शन इज़ नहीं, फ्रेश चढ़ाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो बोले फिर अपने आप को इतना पुराना करके क्यों चढ़ाते हो?
एग्जैक्टली।
आप भी जब फ्रेश है, आप भी जब यंग है, आप सोचने समझने की शक्ति बहुत अच्छी है, आप चीज़ों को ग्रैब अच्छे से कर सकते हैं, तो यही तो सही एज है स्पिरिचुअलिटी को जानने की, ना कि तब जब आप बहुत रिजिड हो चुके हैं, जब आप आधी से ज़्यादा ज़िंदगी जी चुके हैं, आपका थॉट प्रोसेस एक ही लाइन पे चलता है, अब आप चेंज होना नहीं चाहते, फिर आप कैसे सीखेंगे चीज़ों को?
हम्म। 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 सही।
तो इसीलिए यूथ के लिए पेरेंट्स की जिम्मेदारी है कि आप एक छोटी उम्र में उनको इस चीज़ में डालिए सो that वो आज के कंपटीशन का सामना अच्छे से कर सके।
तो अब तो जितने लोग देख रहे हैं, हमने बहुत बार आध्यात्म या स्पिरिचुअलिटी की you know बात बोल रहे हैं, हम लोग इसका वर्ड का इस्तेमाल कर रहे हैं। सीधे शब्दों में पूछूं अगर कि आध्यात्म क्या है और अगर कोई आध्यात्मिक होना चाहता है तो उसे पूरे दिन में कौन सी क्रियाएं करनी चाहिए? स्ट्रेट फॉरवर्ड अगर कोई आम इंसान है, ठीक है, आपसे सुना, मुझसे सुना, बात की, तो क्या है आध्यात्म और उसे पूरे दिन में आध्यात्मिक होने के लिए क्या करना चाहिए?
बहुत सारी चीज़ें हैं, बट मैं एक सिंपल, जैसा आपने कहा एकदम सिंपल लैंग्वेज में एक लाइन में आपको स्पिरिचुअलिटी क्या है, स्पिरिचुअल होना क्या है, कि अगर आपकी ज़िंदगी का कोई भी रिचुअल, एंड वो कोई भी फील्ड से हो सकता है, काम है, Personal life है, रिलेशनशिप है, परिवार है, कुछ भी है, करियर है, कोई भी रिचुअल आपके स्पिरिट के साथ हो रहा है कि आत्मा से जुड़कर, वो स्पिरिचुअल है, क्योंकि ये झूठ नहीं बोलता।
हम्म। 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 हम्म।
पर इसको सुनने के लिए समय देना पड़ता है।
हम्म।
आज वो समय हमारे पास नहीं है। तो इसको सुनने के लिए आपको पहला पेशेंस लगेगा, तो आपको स्पिरिचुअलिटी पेशेंस की ओर लेकर अपने आप जाएगी, क्योंकि हम इतना मशीनों के साथ काम कर चुके हैं कि हमको हर चीज़ अब कुछ सेकंड्स में चाहिए, और ये सेकंड्स में काम नहीं करता।
जाइए। हम्म। हम्म।
ये इसकी बात सुनने के लिए समय देना पड़ेगा, ध्यान देना पड़ेगा, कंसंट्रेशन चाहिए आपको, तभी ये आपको सही रास्ता देता है और बिल्कुल सही रास्ता देता है।
हम्म।
इसलिए कहते हैं ना, अपने मन की सुनो, वो एक्चुअली आपकी अपनी आत्मा की सुनो, अपनी स्पिरिट की सुनो, वो क्या बोल रहा है।
हम्म। हम्म।
तो वो सुन के अगर आप हर काम कर रहे हैं, आप स्पिरिचुअल हैं। ये मेरा मानना है, क्योंकि स्पिरिचुअलिटी कहीं पर भी अच्छे से करो, अगर एक डॉक्टर अच्छे से अपना काम कर रहे हैं, पेशेंट्स की सेवा कर रहे हैं, सब वो स्पिरिचुअल है।
हम्म।
ज़रूरी नहीं उसे पूजा पाठ करे तो ही वो स्पिरिचुअल होगा। वो अपना काम ईमानदारी से कर रहा है, अच्छे इंटेंशंस के साथ कर रहा है, वो आदमी स्पिरिचुअल है। फिर आप डीप जाते हैं उसमें तो आपको कई वेज मिलते हैं, चाहे वो चैंटिंग है, चाहे वो मेडिटेशन है, चाहे वो लोगों की हेल्प करना है, तो वो कई फील्ड्स हो सकते हैं जब आप डीप जाएं। पर अगर सिंपल शब्दों में तो अच्छा इंटेंशन और ईमानदारी, अपने काम की तरफ जागरूकता, पेशेंस, कंसंट्रेशन, ये सब कुछ आपको कहीं ना कहीं एक स्पिरिचुअल माइंड की ओर ही लेकर जाता है।
क्या बात है। अगला सवाल मेरा ये है कि आध्यात्मिकता में जाने के लिए, जैसे आपने कहा कि आप कोई काम भी कर रहे हैं और अच्छे मन से कर रहे हैं तो आप आध्यात्मिक हैं, बिल्कुल सही बात है। पर कोई और चीज़ें भी कुछ ऐसा चाहिए, जैसे कि मैंने अभी सुना है कि जनरली जो आध्यात्मिकता में लोग होते हैं उनका फूड प्रेफरेंस, जो खाना होता है, वो शायद नॉन वेजिटेरियन नहीं होते, ऐसा परसेप्शन मैं सही बोल रहा हूँ गलत मुझे पता नहीं, तो उसके बारे में आपको क्या कहना है कि उनका फूड प्रेफरेंस भी अलग होता है, उनका मूड प्रेफरेंस अलग होता है, वो जहाँ रहते हैं वो जगह भी अलग होती है, कुछ अलग होता है, या फिर संसारिकता में रहते हुए भी अध्यात्म को अपनाया जा सकता है?
संसार में रह सकते हैं, पर आपके काम, जैसा मैंने कहा कि आपकी सोच थोड़ी सी लार्जर पर्सपेक्टिव पे चली जाती है, जहां आप लोगों के बारे में भी सोचना, तो अगर आप जैसे नॉन वेजिटेरियन फूड्स के बारे में भी बात कर रहे हैं, कहीं ना कहीं हमको पता है कि उससे किसी और को तकलीफ हो रही है, तो वो सोचते ही आदमी पीछे हट जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
अब अगर नॉन वेजिटेरियन में नहीं, जंक फूड्स भी है, जैसे हम गुणों की बात करते हैं, सात्विक, तामसिक, राजसिक, तो जब आप स्पिरिचुअलिटी की ओर जाते हैं तो आप सात्विकता की ओर जाते हैं, तो उसमें हर चीज़ है, पर दैट डज नॉट मीन कि आप फैमिली में नहीं रह रहे हैं, आप रह रहे हैं, पर आप किसी भी ऐसी चीज़ को अपने ऊपर हावी नहीं होने देंगे जो आपके लिए खराब है।
हम्म। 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 हम्म।
फूड भी हो सकता है, तो सात्विकता में आपकी फूड हैबिट्स अच्छी होती है, क्योंकि कई ऐसे फूड्स हैं जो आप पे हावी हो जाते हैं, आपको ज़्यादा नींद आने लगती है, तो कहीं ना कहीं आपका जो नींद पे कंट्रोल है वो उसको ख़राब कर देगा, वो फूड, तो आप उस फूड को अलग कर देते हैं कि नहीं, आप किसी भी ऐसी चीज़ को पावर नहीं देंगे कि तुम मुझ पे हावी हो, क्योंकि मालिक मैं हूँ।
हम्म। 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 ओके। हम्म। क्या बात।
हम्म।
आपको भगवान ने मालिक ही बनाकर भेजा है, इमोशंस, इंद्रियां, इनके आप मालिक हैं और इसीलिए आपको हर स्क्रिप्चर में कहा गया है कि इनको कंट्रोल में रखो, इसीलिए कहा गया, पर हम स्लेव बन रहे हैं धीरे धीरे।
हम्म। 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 हम्म।
तो जब आप स्पिरिचुअलिटी की ओर जाते हैं तो आपको कहीं ना कहीं स्लेवरी से वापस से ओनरशिप की ओर लेकर आया जाता है कि मालिक तुम हो तो हर चीज़ तुम्हारे कंट्रोल में होनी चाहिए, कोई भी चीज़ तुम पे हावी नहीं होनी चाहिए।
हम्म। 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 आध्यात्मिकता की जब हम बात करते हैं, धर्म गुरु स्पेशली बहुत सॉर्टेड होता है, उनका थॉट प्रोसेस बड़ा सॉर्टेड होता है, तो लोग फॉलो करते हैं, फॉलोवर्स हैं इंडिया में, इंडिया में यूथ है, अच्छी बात क-, कोई करता है तो फॉलो भी करते हैं। बाहरी चीज़ें आपको बहुत मिली हैं, समझते हैं उस चीज़ को, लेकिन मैं जानना चाहता हूँ आध्यात्मिकता को जब आपने अपनाया तो आंतरिक तौर पे आपने चार क्या बदलाव या तीन क्या बदलाव देखे अपने अंदर?
टू बी वेरी ऑनेस्ट, अपनाया एज सच कुछ भी नहीं मैंने, और मुझे ऐसा लगता है हर आदमी स्पिरिचुअल है अंदर से, पर उसको रियलाइज़ करने में समय लगता है।
हम्म। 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 ओके।
जैसे धूल बैठ जाती है या सोने पे मान लीजिए धूल बैठी, कोई सोने की चीज़ है उस पर इतनी धूल बैठ गई अब आपको दिख नहीं रहा है, पर क्या इसका मतलब है कि वो सोना नहीं है?
हम्म। हम्म। हम्म।
सोना तो सोना ही रहेगा, आपको उसको थोड़ा साफ करना पड़ेगा, पॉलिश करना पड़ेगा, तब जाके आपको उसकी चमक दिखेगी।
एग्जैक्टली। हम्म।
तो कोई भी ज्वेलरी है, डायमंड्स है, कुछ भी है, जब धूल बैठती है तो थोड़ा काला होने लगता है या धुंधला पड़ने लगता है, तो आपको सफाई करानी पड़ती है।
एग्जैक्टली। हम्म। ओके।
तो स्पिरिचुअलिटी भी आपके अंदर है, पर कई बार सामने की जो चीज़ें हैं, जो प्रॉब्लम्स आ रही है, जो बाहरी दिखावों में हम जा रहे हैं, तब उसके बीच में वो थोड़ा धुंधला पड़ जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये जितनी भी चीज़ें हैं, चाहे मेडिटेशन है, मंत्र चैंटिंग है, सत्संग है, स्क्रिप्चर्स है, ये उस धूल को हटाने का काम करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैंने एक journey जी है, मैंने कभी कोई भी ऐसा मोमेंट नहीं था कि मैं स्पिरिचुअल होती हूँ, कभी नहीं था।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेरी journey बचपन से चल रही थी और ये चीज़ें इनसे जुड़ी थी, तो अंदर जो स्पिरिचुअलिटी थी ऑलरेडी वो बहुत जल्दी बाहर आ गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
बस यही है कि है आपके अंदर भी, सबके अंदर है, और उसमें थोड़ी धूल जम गई है।
हम्म। हम्म।
तो ये सब टूल्स है उस धूल को हटाने के लिए।
हम्म। हम्म।
और जैसा मैंने कहा कि हेल्प मुझे यही किया कि फर्स्ट बाहरी चीज़ें मुझे जल्दी से ट्रबल नहीं कर सकती।
हम्म।
एंड आज के टाइम पे सबसे बड़ा वर्ड इज ट्रोलिंग,
ओके। हम्म।
कि बहुत जल्दी आपको दुख होता है कि लोग गलत क्यों कह रहे हैं, लोग गलत बातें क्यों कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
नॉट that कि कभी मुझे हुआ ही नहीं, हुआ है, कई बार हुआ है, लेकिन शुरुआती टाइम पे हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
धीरे धीरे आप उन चीज़ों को जब स्पिरिचुअलिटी से जोड़ने लगते हैं, आपकी प्रैक्टिसेस और बढ़ती है।
हम्म। हम्म।
मेरे लिए स्पिरिचुअलिटी या मेडिटेशन इज मंत्रास, सत्संग, कि आप जब कथाओं में आते हैं, मैं पर्टिकुलरली कथा में कहती हूँ, साढ़े तीन चार घंटे की कथा होती है और उतनी देर कोई फ़ोन यूज़ नहीं करता।
हम्म। हम्म। हम्म।
अमेजिंग।
और आज के टाइम पे आप सोच नहीं सकते इतनी देर कोई फ़ोन के बिना बैठा है।
एग्ज़ैक्टली।
और लोग खुश होते हैं, बहुत खुश होते हैं, वो सब कुछ भूल जाते हैं, अपना काम छोड़ छाड़ के आते हैं, अपने ऑफिसेज छोड़ छाड़ के आते हैं, दुकानें बंद करके आते हैं, जो जनरली नहीं करेंगे दूसरे कामों के लिए।
हुँ। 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 हुँ, हुँ।
वो इतनी जल्दी इन चीज़ों से दूर नहीं होंगे, उन्हें समय का पता नहीं चलता, उनके मूड्स बहुत अच्छे हो जाते।
हुँ। हुँ।
तो ये क्यों है कि उनका जो साउंड होता है, सत्संग, जो सत्संगी होता है वो जल्दी से डिप्रेशन में भी नहीं जाता।
हुँ। हुँ। हुँ, ट्रू।
ये सच्ची बात है कि कहीं ना कहीं डिप्रेशन का साउंड से भी एक बहुत अच्छा रिलेशन है।
हुँ। एग्ज़ैक्टली।
जो इंसान सत्संगी होता है वो जल्दी से डिप्रेशन में नहीं जाता।
हुँ।
ये भी स्पिरिचुअल होने का एक तरीका है।
एग्ज़ैक्टली।
तो फर्स्ट थिंग कि मुझे बाहरी चीज़ें दिक्कत नहीं देती।
हुँ।
दूसरा, पेशेंस लेवल, मैं जल्दी से अपना पेशेंस नहीं खोती।
हुँ। हुँ।
आप मुझे अगर गुस्सा दिलाना है तो आपको बहुत सारी गलतियां करनी पड़ेगी।
ओके।
मैं एक गलती में जल्दी से गुस्सा नहीं होती कि आपके बहुत एक दो तीन महीने लगेंगे तब जाके वो एक वॉल्केनो आता है, और उस पर भी इट्स नॉट दैट कि मैं अपना आपा खो जाती हूँ, नहीं, मेरा गुस्सा होने के तब मैं शांत हो जाती हूँ।
हुँ। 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 हुँ, ठीक है।
तो उस पर भी आई ट्राई कि वो चीज़ मुझ पर हावी नहीं होनी चाहिए।
हुँ।
गुस्से के लिए भी हम कहते हैं ना, कई लोग कहते हैं कि जब मुझे ऐसे तो बहुत अच्छे हैं, पर जब गुस्सा आता है तो अंदर का राक्षस बाहर आता है।
हुँ।
तो मतलब राक्षस है,
हुँ, ट्रू। हुँ।
अगर होगा नहीं तो बाहर कैसे आएगा? मतलब आपके अंदर एक राक्षस रहता है, तो अब आपका काम है उसको बाहर निकालना, वरना वो तो आएगा, जब समय मिलेगा वो बाहर आएगा और फिर वो आपके बने बनाए काम को खराब कर देगा।
हुँ। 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 सही है, ट्रू।
तो स्पिरिचुअलिटी उस राक्षस को खत्म करने का काम करता है। क्या कि आप पर चीजें हावी नहीं होगी, यानी आपकी हर रिएक्शन का कंट्रोल आपके पास है।
हुँ। हुँ। हुँ।
मुझे गुस्सा करना भी तो मैं अपनी मर्जी से करूंगी, मुझे कुछ भी करना है वो मेरी मर्जी से होगा, वो किसी और के छेड़ने से नहीं होगा।
हुँ।
और प्लस कंसंट्रेशन, कि अगर मैं कोई काम कर रही हूँ तो फिर आप किसी और चीज़ से मुझे भटका नहीं सकते, मेरा ध्यान उस पर ही रहेगा।
हुँ। हुँ।
तो ये मंत्रों से होता है, जो मैं मंत्र चैंटिंग रोज़ करती हूँ कि आपका ध्यान उसकी तरफ होता है।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो ये एक तरीके का मेडिटेशन है मेरे लिए जो मंत्रों के चैंटिंग से मुझे मिलता है।
हुँ। हुँ।
तो वो कौन, तो ये तीन चीज़ें जो मेरे काम में, मेरे रिलेशनशिप्स, फैमिली, क्योंकि आज के रिलेशनशिप मतलब एक ही रिलेशनशिप हो गया है, बट रिलेशनशिप में फैमिली है, परिवार है, फ्रेंड्स है, सबके साथ बहुत हेल्प करता है, मेरे काम में हेल्प करता है, और मेरे पर्सनल यानी जो मेरे साथ मेरा रिलेशन है उसमें बहुत हेल्प करता है।
हुँ। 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 हुँ, हुँ। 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 हुँ।
So I can be alone कभी भी, मुझे वो चीज़ दिक्कत नहीं देगी, मुझे कोई नहीं चाहिए, अगर मैं अकेली भी हूँ तो मैं बहुत खुश हूँ।
हुँ, हुँ। हुँ। क्या बात है।
तो ये चीज़ें मुझे उन सब चीज़ों से मिली है।
ये एंगर इश्यू का तो मैं खुद भी जानना चाहता हूँ। कभी-कभार अ, ऐसा होता है बहुत ज़्यादा वर्कलोड होता है और कुछ ऐसी चीज़ सामने आती है तो गुस्सा आने लगता है। तो उसे कंट्रोल कैसे करें? और एक सवाल मेरा ये भी है कि अभी तो शायद आप कंट्रोल कर लिए हो गुस्से को। कभी ऐसा मोमेंट आया था कि आप आपको बहुत गुस्सा आया फिर उसके बाद आपको अफ़सोस हुआ और सोचा कि इसको अब इसको कर्ब करना है या इसको ख़त्म करना है? ऐसा कोई मोमेंट था लाइफ में?
सॉरी।
अच्छा।
बचपन में मोमेंट्स होते हैं आपके पेरेंट्स के साथ खास करके, जब आपको पता है आपने गलती की है, से सॉरी, वो उसी वक्त उस चीज़ को शांत कर देगा।
हुँ, हुँ।
हम मानना नहीं चाहते।
एक्सेप्टेंस नहीं।
हाँ, एक्सेप्टेंस नहीं है।
हम्म।
हम उसको डिफेंड कर रहे हैं ये बोल के कि अब ऐसा होगा तो गुस्सा आएगा ना।
हम्म।
ये बोलना बंद कर दीजिए कि नहीं मुझे आया and that's wrong and I am sorry. तो ये चीज़ अपने आप जो मैनेजमेंट है ना एंगर का, यही मैनेज करने का तरीका है। पर हम डिफेंड करने लग जाते हैं अपने आप को कि तुमने ये किया तो आया, ऐसा हुआ तो आया, ये प्रॉब्लम थी तो आया।
हम्म। हम्म।
ये बोलना बंद कर दो।
हम्म।
कहीं ना कहीं बोलने से भी हमारी चीज़ें हम जस्टिफाई करने लगते हैं और वो हमारे दिमाग में भी जस्टिफिकेशन हमको मिल जाता है कि now don't say sorry, क्योंकि तुमने तो रीजनिंग दे दी ना किस वजह से हुआ।
हम्म।
जैसे आपने कहा कि वर्कलोड, तो आपने मान लिया कि वर्कलोड है तो गुस्सा आएगा।
हम्म।
ये जनरल है, हर कोई करता है, हम सब करे हुए हैं। लेकिन ये एक समझने की बात है कि आपने बोल दिया दिमाग को, तो अब तो दिमाग सॉरी बोलना ही नहीं चाहेगा, क्योंकि उसने तो मान लिया मेरी थोड़ी गलती है, गलती तो काम की थी, गलती तो सामने वाले की थी, गलती तो सिचुएशन की थी, तो वो मैनेज नहीं होता।
हम्म। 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 हम्म।
एंगर मैनेजमेंट एक्चुअली मुझे लगता है कई तौर पर एक्सेप्टेंस भी है कि गलती हुई है तो I am sorry and मेरी पूरी कोशिश हो कि अगली बार ये ना हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये चीज़ें बहुत ज़्यादा चीज़ सिंप्लीफाई कर सकती है इस गुस्से के प्रॉब्लम को।
पर जनरली आज के यूथ में एक्सेप्टेंस को, you know, मैं एक्सेप्ट करूं कि मेरी गलती है, इस चीज़ को आने में बहुत समय लगेगा। तो मीनवाइल अगर कोई सिंपल तरीके हैं कि एंगर को कंट्रोल किया जा सके, कैसे होंगे?
शांत हो जाइए। नहीं, गुस्सा जब आता है तो कि आप शांत हो जाइए, या फिर आप जिससे आप प्यार करते हैं आप सामने वाले को बोल दीजिए कि मेरा मूड इतना अच्छा।
हम्म। हम्म।
कई बार बोलना भी तो अच्छा होता है।
हाँ।
कई बार हम सोचते हैं कि हम मूड ऑफ है, फिर हम घर आते हैं और फिर हम दूसरों पर चिल्लाना शुरू कर देते हैं, और फिर बाद में जब आप बोलते हैं कि मेरा मूड ऑफ था,
हम्म। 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 सही बात है।
तो सामने वाला तो यही बोलता है ना कि मूड ऑफ था तो बोलना था ना,
पहले ही कह दो। एग्जैक्ट।
हम नहीं करते वो चीज़, पर आपने झगड़े को बढ़ा दिया।
हम्म।
आप सोचते कि तुम समझो मूड ऑफ था, दैट्स रॉन्ग।
हम्म।
क्यों आपके, मैं हमेशा एक बात कहती हूँ हर चीज़ में कि आप दूसरों से क्यों एक्सेप्टेंस रखते हैं कि वो मुझे समझे, आप तो पहले अपने आप को समझिए।
हम्म। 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 करेक्ट।
आपने खुद ने ही नहीं समझा, अगर समझ लिया होता तो आपने बोल दिया होता कि भाई ऐसी ऐसी बात है।
हम्म।
तो थोड़ी देर, फॉर एग्जाम्पल जब मुझे गुस्सा आता है, मेरे घर को पता है कि मैं शांत हो जाती हूँ, तो मैं कह देती हूँ कि मेरा मूड आज थोड़ा अच्छा नहीं है, तो वो मुझे छेड़ते नहीं है कि ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन वही अगर मेरा मूड ऑफ है फिर भी मैं आके बैठूँ पास में और फिर मुझे कोई ट्रबल करे तो मैं उस पर चिल्लाऊँ और फिर मैं बोलूँ मेरा मूड अच्छा नहीं है ना, तो सामने वाला तो यही बोलेगा ये बात बोलना था ना, हमको तो यही लग रहा है अचानक से क्यों ऐसे चुप हो गई, अचानक से रूड क्यों हो रही है। दैट्स रॉन्ग.
हम्म। हम्म।
आप अपने मूड की सज़ा दूसरों को क्यों दे रहे हैं?
हम्म।
और ये हम बाहरी तौर पे भी करते हैं कि हम बाहर जो लड़ाई करके आते हैं तो बाहर ये भी एक रीज़न मुझे लगता है कि गुस्सा, तो आप बाहर क्यों नहीं चिल्ला कर आते? क्योंकि आपको लगता है आपका पावर वहाँ इतना नहीं है, तो आप घर पे आके चिल्ला रहे हैं, चाहे हस्बैंड वाइफ पे, वाइफ हस्बैंड पे, या हस्बैंड वाइफ बच्चों पे, तो आप उस पे चिल्ला रहे हो जो आपसे छोटा है, जो आपसे कम पावरफुल है। तो ये भी कहीं ना कहीं सोच समझ के ही हो रहा है कि अचानक से गुस्सा आ जाता है तो वो तो फिर सब पे आना चाहिए, सोच समझ के आता है। जब आपको लगता है मेरे से पावरफुल सामने कोई है तो आप गुस्से को चुप कर देते हैं। तो जब वहां कर सकते हैं तो आप कहीं भी कर सकते हैं।
True, true.
तो ये आपके कंट्रोल में है। तो ये बात अपने आप को समझाना भी ज़रूरी है। एक्चुअली आपको ही आपका अच्छा करना है। मैं आपसे एक दिन एक सेशन हो सकता है मैं आपसे बात कर सकती हूँ, इट्स नॉट डायरेक्टली आपसे कि कहीं से भी हम मोटिवेशनल सेशंस करने जाते हैं, कथाएं करने जाते हैं, एक दिन, तीन दिन, सात दिन मैक्सिमम। मैं लाइफ टाइम तो आपके पास नहीं बैठ सकती, वो तो आपको ही काम करना है। और आपको समझ आ रहा है कि हाँ ये बात सच है कि कल आ, मान लीजिए कि मेरे बॉस ने मुझ पर चिल्लाया था, मैंने तो उसको कुछ नहीं बोला, या कोई बड़े आदमी ने मुझ पर चिल्लाया तो मैंने तो उसको कुछ नहीं बोला, हाँ ये पक्का है घर आके मैंने वो गुस्सा उतारा था। आपने माने एकदम समझ के काम किया है कि यहाँ तो कर नहीं सकते तो चलो वहां चलते हैं, जो मुझसे घर भी नहीं तो आप अपने से नीचे जो काम कर रहे हैं आप उन पे चिल्ला देते हैं। दैट्स रॉन्ग. तो ये सोची समझी चीज है।
गुस्सा ऑब्वियसली एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जिसका सोल्यूशन हर कोई चाहता है, लेकिन एक उससे भी बड़ी प्रॉब्लम है बिकॉज कंपटीशन इतना ज़्यादा हो गया है कि आ, लोग डिप्रेशन में भी चले जा रहे हैं है ना।
जी,
तो क्या आध्यात्मिकता उसमें मदद कर सकती है, कर सकती है तो कैसे कर सकती है? और आपकी लाइफ में कभी डिप्रेशन आया कि यार ये क्या हो रहा है, मतलब जो मैं सोच रही थी वो हो ही नहीं रहा है, कैसे ओवरकम किया उसको?
Spirituality आपको एक डिवाइन पावर से कनेक्ट करती है कि आपके ऊपर भी कोई है जो सब काम देख रहा है, वो आप उसको कुछ भी नाम दीजिए, मेरे लिए शायद वो कृष्ण है, किसी और के लिए राम होंगे, किसी और के लिए कुछ होगा, सबके अपने अपने नाम हो सकते हैं, लेकिन एक हायर पावर है। कोई नाम नहीं भी दे तो एक हायर पावर है जो सब कुछ मैनेज कर रहा है। तो जब आप ये मानने लगते हैं तो कहीं ना कहीं आप जानते हैं कि कोई एक ऐसा बैठा है जो मेरा बुरा नहीं कर सकता। मैं ये पर्सनली मानती हूँ, इसीलिए मुझे ऐसा लगता है कि मुझे कोई भी सिचुएशन इस हद तक नहीं ले जा सकती कि मैं बिल्कुल ही हार मान जाऊं कि अब कुछ बचा ही नहीं। क्यों? क्योंकि बचा तो हमेशा रहेगा कि मेरे लिए एक बैठा है ऊपर जो मेरा गलत नहीं होने देगा। तो अगर कुछ ऐसा हो भी रहा है जो मेरे आ, सोच के अगेंस्ट जा रहा है, जो मैंने प्लान किया है उसके अगेंस्ट जा रहा है, तो मे भी बड़ा प्लान है, मैं जो मांग रही हूँ वो चीज़ उतनी मेरे लिए अच्छी नहीं होगी जितनी वो सोच रहे हैं होगी। तो ये सोच मुझे जल्दी से हार नहीं मानने देती है। अपसेट हो सकती हूँ, इट्स not that कि मैं अपसेट नहीं होती, मुझे रोना नहीं आता, सब कुछ होता है and that is very normal. Emotions खत्म भी नहीं होना चाहिए, हम रोबोट नहीं हैं, हम इंसान हैं, इमोशंस होने चाहिए हमारे अंदर, पर वो हावी नहीं होने चाहिए। ये एक साइड है बात का। पर Spirituality जो पावर से आपको कनेक्ट करते हैं तो वो depression में इसीलिए नहीं जाने देते क्योंकि एक मान लीजिए एक आदमी जो नहीं मानता इस चीज़ को, तो वो अपना जो भी हंड्रेड परसेंट है वो देगा और फिर उसको लगेगा कि मैंने तो सब कुछ दिया, बचा क्या। अगर अभी भी नहीं हुआ तो फिर अब क्या करना, कुछ भी नहीं तो सब खत्म।
हम्म,
पर वही जो एक मानता है कि एक पावर है, वो उसके लिए खत्म कुछ नहीं है, क्योंकि अब उसे लग रहा है कि मेरा काम तो हो गया, अब उसका बचा है, उसको करने दो। आपने कई एक बार ही ना सोशल मीडिया पे एक पिक्चर देखते हैं कि एक भगवान की फोटो है और उनके हाथ में एक बड़ा सा टेडी बेयर है पीछे और सामने एक छोटी बच्ची खड़ी है, उसके हाथ में एक छोटा सा, और भगवान वो मांग रहे हैं उससे, और भगवान को वो कह रही है कि पर मुझे बहुत पसंद है। तो एक्चुअली वो पिक्चर आपको पोर्ट्रे कर रहा है कि भगवान आपसे आपकी खुशी जो छोटी आपको वो मांग सकते हैं कई बार, यानी आपको जो चाहिए नहीं मिल सकता है, पर आपको नहीं पता कि पीछे एक बहुत बड़ा टेडी बेयर रखा है जो आपके लिए ही है, बट उसके लिए पेशेंस चाहिए जो हमारे अंदर नहीं है। हमको हर चीज़ तुरंत चाहिए, मिला क्यों नहीं? क्योंकि आपको तुरंत, आप कुछ भी सर्च करिए सेकंड्स में मिल जाता है। इसलिए आजकल लोगों का लोगों से ही नहीं रिलेशन अच्छे से कनेक्शन बन पाता है क्योंकि it takes time. इंसान मशीनों की तरह काम नहीं करते, इंसान अपने पेस पे ही काम करेंगे और मशीन अपने पेस पे काम करती है। तो लोगों को लगता है इनको छोड़ो, मेरे को जो सेकंड्स में हर चीज़ मिल जाए मैं उसकी तरफ जाता हूँ। तो यहाँ पे चीज़ें बिगड़ रही है। यहाँ पे हम चाहे मेंटल स्ट्रेस है, depression है, एनजाइटी इश्यूज है, हम सबकी ओर जा रहे हैं कि धीरे धीरे लोगों से, नेचर से, इन सबसे हमारा जुड़ाव कम होता जा रहा है। और जैसे ही फिर कभी अचानक होता है तो वो इन चीज़ों की ओर लेकर जाता है, क्योंकि अब आदत नहीं रही होने की। तो अचानक से हो जाए तो हम वो एक्सेप्ट नहीं कर पाते, उसका सामना नहीं कर पाते। तो यहाँ पे आप depression की ओर जाते हैं। तो मुझे पर्सनली उस तौर का कभी हुआ नहीं, क्योंकि मेरा विश्वास भगवान पे बहुत ही ज़्यादा है और ये समय दौर समय दौर बहुत बढ़ता गया है। तो अब तो कोई भी चीज़ मुझे ऐसा लगता है कुछ भी गलत होता है मेरे प्लानिंग, फॉर एग्जांपल कोविड, अब कोविड में आप सोच भी नहीं सकते मेरे कितने बड़े बड़े प्लान्स थे, हम बहुत बड़े प्रोजेक्ट्स लेकर जा रहे थे और सब कुछ हो चुका था कि बस अब तो उतरना ही है, काम करना ही है। एंड then अचानक से लॉकडाउन अनाउंस हो गया, सब कुछ बंद हो गया, प्रोग्राम्स बंद हो गए, कथाएं बंद हो गई। बट उस वक्त भी हमारा यही था कि मेरे पापा ने मुझसे यही कहा कि ठीक है काम तो नहीं है, पर जब था तब तुम बहुत एक्सक्यूज़ेस देती थी कि मेरे पास पढ़ने का समय नहीं है, मेरे पास नॉलेज गेन करने का ठीक से समय नहीं है, मैं महीनों तक बाहर रहती हूँ, मैं क्या करूँ?
हुँ। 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 हुँ, हुँ।
लाइक अब है, अब काम करो, अब पढ़ो।
हुँ। सही। हुँ।
तो मतलब वो एक जो सैड फेस हो सकता था कि मेरे तो सारे प्लान्स ख़त्म हो गए, मैंने क्या सोचा था, क्या हो गया, वो तुरंत से ख़त्म होके कि नहीं ये मिला है तो ये किसी और चीज़ के लिए मिला है, तो मेरे लिए ये नॉलेज गेन करने का समय था कि जो मुझे इतने समय से नहीं, फैमिली के साथ समय बिताने का समय था जो मुझे नहीं मिलता था, मैं महीनों बाहर रहती थी, तो वो तो तुरंत हमने उस चीज़ को मोड़ दिया, ये सोच के कि अगर भगवान ने दिया है तो सोच समझ के दिया है।
हुँ। हुँ। ट्रू। एग्ज़ैक्टली। हुँ। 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 हुँ।
तो ये सोच मुझे हार मानने नहीं देती।
नहीं, आपको सुन के और मैं रिकॉल भी कर पा रहा हूँ, मुझे ये फीलिंग आ रही कि आध्यात्मिकता का मतलब एक मेडिसिन या दवाई नहीं है, जो आपको दिया और बट ठीक हो गया।
जी।
It will take time but मुझे ऐसा लगता है कि आध्यात्मिकता एक तरह का हर चीज़ का सॉल्यूशन देता है जो रूट वे से उसे खत्म करेगा, पर समय लेगा।
जी।
उसके जवाब आपको देगा कि हो रहा है तो क्यों हो रहा है, और वो अगर क्यों हो रहा है पता लग गया तो शायद आप रूट वे पे काम करके उसे ठीक कर सकते हो।
जी।
वो जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है।
और इसमें आपका काम बहुत ज़्यादा है।
हुँ।
बाकी चीज़ों में हो सकता है कि आप डॉक्टर्स के पास चले गए, यहाँ वो काम कर रहे हैं, आपको सिर्फ दवाई लेने का काम करना है, पर यहाँ पे मैक्सिमम काम आपको ही करना है।
हुँ। हुँ। हुँ।
कि आपको एक फॉर एग्जांपल अगर आप भगवान को देखते हैं तो भगवान का काम केवल रास्ता दिखाना था, क्योंकि लड़ने को तो पूरा महाभारत अगर वो लड़ते तो वही ख़त्म कर देते और सेकंड्स में आप पलक झपकते ही ख़त्म कर देते, पर उनका काम वो नहीं है।
हुँ। हुँ, ट्रू। हुँ। ट्रू।
उनका काम केवल है कि ये रास्ता है, ये सही है, ये गलत है, चलना तुमको है, चलना है, गिरना है, उठना है, जो करना है वो तुमको करना है।
हुँ। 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 हुँ, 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 हुँ।
ये जानते वो पीछे खड़े हैं, अर्जुन जानते थे भगवान सामने बैठे हैं, पर ये भी जानते थे शस्त्र नहीं उठाएंगे,
हुँ। हुँ।
तो जो करना है वो मुझको ही करना पड़ेगा। तो साथ देने के लिए वो है, पर हाथ पकड़ के चलाने के लिए नहीं है, वो चलना तो आपको ही पड़ेगा।
हुँ। हुँ।
तो आध्यात्मिकता भी यही है कि आपको लोग बता सकते हैं कि ये अच्छा है, वो अच्छा है, पर आपको करना खुद ही पड़ेगा और उसमें बहुत मेहनत लगती है।
हुँ। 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 हुँ।
कहते हैं ना, खुद पे काम करने में समय लगता है, तभी वो निखार आता है।
एग्ज़ैक्ट हुँ।
लेकिन निखार अब जैसा मैंने कहा मशीनें हैं, सब है, ऐप्स है, वो तुरंत आपको मिल गया तो लोग अपने ऊपर काम करना बंद कर देते हैं कि नहीं मुझे तो मिल रहा है।
हुँ। ट्रू। हुँ।
तो वो आदत एक आप समझिए दिमाग पे एक आदत पड़ रही है, खुद पे काम करना बंद करके हम उसको बाहरी कैसे घुमा फिरा के कर दे काम मशीनों के द्वारा, उस पर ज़्यादा फोकस हो गया है, बल्कि इसके कि नहीं वो काम मैं खुद कैसे करूं।
हुँ। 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 ट्रू।
तो Spirituality आपको इसकी ओर है ना कि ये बहुत डीप सब्जेक्ट है, ये आपको इतनी चीज़ों की ओर लेकर जा सकती है, आपकी पूरी ज़िंदगी को बदल सकती है फॉर अ बेटर कॉज, जो आप सोच भी नहीं सकते, और आपको इतना पावरफुल बना सकती है कि जो भी आपको लग रहा है कि एक छोटी चीज़ भी आपके बस की नहीं है, वहीं आपको लगेगा दुनिया में ऐसा क्या है जो मेरे बस का नहीं है, मैं सब कुछ कर सकता हूँ।
हुँ। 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 ट्रू।
थोड़ा Spirituality आध्यात्म आध्यात्म से थोड़ा हटते मैं जानना चाहता हूँ because बहुत सारे व्यूअर्स हैं, आपको सिर्फ एक ही एंगल से देखते होंगे, लेकिन मुझे लगता है आप भी इंसान हैं। तो सबसे पहले तो हम ये जानना चाहते हैं कि आपकी हॉबीज़ आध्यात्म के अलावा क्या है?
टू बी वेरी ऑनेस्ट मुझे इतना समय हर चीज़ के लिए मिलता नहीं है अब, पर मोस्टली अगर जब भी मिलता है तो मैं बहुत ही ज़्यादा फैमिली पर्सन हूँ।
हम्म। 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 ओके।
तो मुझे थोड़ा भी समय मिलता है तो मुझे लगता है कि आप फैमिली को, रिलेटिव्स को, मेरे जो आसपास के लोग हैं, रिलेटिव्स हैं, सबको बुलाते हैं।
हम्म।
तो मेरे लिए वेकेशन बाहर जाना नहीं होता, पर घर पे सबको बुलाना होता है कि जब भी समय मिल रहा है गेट टुगेदर करते हैं, चलो सबको बुलाते हैं, बातचीत करते हैं, चाय पी रहे हैं, खाना खा रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम जब भी घर पे होते हैं, ये पक्का है, हम सारी मील्स एंड that includes वो चाय का समय भी, हम सब चार लोग हैं परिवार में, मेरे parents हैं, मैं, मेरी छोटी बहन है, हम चारों एक साथ करते हैं, नो मैटर what.
हम्म। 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 हम्म।
अगर कोई बाहर भी गया तो उसका वेट होगा तो वो आ जाए और हम सब साथ में खाएंगे, हम बातचीत करेंगे, हम डिस्कशंस करते हैं, हम एक साथ मूवीज़ देखते हैं, लेकिन हम एक साथ करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो मेरे लिए मेन है साथ में रहना। तो ये मेरी ज़िंदगी का एक बहुत, क्या आप हॉबी नाम दे दीजिए, क्योंकि अब इतना समय है नहीं, अब हॉबी नहीं है बुक्स, पर एक ज़रूरत भी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर पहले हॉबी की तरह, पर अब एक ज़रूरत है कि मुझे पढ़ना पड़ता है।
हम्म।
पर मुझे समय फैमिली के साथ, दोस्तों के साथ बिताना बहुत अच्छा लगता है,
उन चारों से कितने अटैच्ड हो आप?
बहुत ज़्यादा, कि बहुत हद से ज़्यादा।
बहुत ज़्यादा। हम्म।
और जो आपने मुझे एक बार depression पूछा, तो not actually depression but kind of कि एक अलग तरीके की सैडनेस मुझे कोविड के टाइम हुई थी, जब आप अलग-अलग बातें सुन रहे थे, और तब मुझे ऐसा लगा था कि एक टाइम होता है कि आपको फैमिली से दूर जाना पड़ता है या फैमिली दूर चली जाती है, तो वो सोच ने मुझे बहुत परेशान किया था।
हम्म। hmm. हम्म। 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 तो वो चार लोग, अगर मैं कहूँ कि आपके मम्मी, पापा, दो दो बहनें या चार, ओके, चार लोग, ठीक है।
और मम्मी पापा, मेरी बहन, नहीं मैं और मेरे चार बस।
अब थोड़ा सा वो डीप डाइव करते हैं। आध्यात्म में आप हैं, Spirituality में हैं, उसमें Detachment के बारे में बोला जाता है।
जी।
जनरली Detachment को ढंग से यूथ को समझाया नहीं जाता। उनको लगता है कि Spirituality या Detachment यही है कि आप हिमालय छोड़, सब कुछ छोड़ के हिमालय चले जाओ।
जी।
बट मेरा परसेप्शन उसको लेके थोड़ा दूसरा है। मुझे ऐसा लगता है कि आप हो उसी जगह पर, लेकिन फिर भी आप ज़्यादा अटैच्ड नहीं हो किसी से भी। That is called detachment.
सी कहीं ना कहीं मुझे आपकी बात सही है, पर वो अटैच्ड नहीं हो से ज़्यादा I am into कि वो हावी नहीं है मुझ पे, like I am too attached.
हावी ना हो, हाँ मैं वही शब्द। हम्म।
लेकिन that does not mean कि मैं काम नहीं कर रही हूँ, मैं बाहर नहीं जा रही हूँ।
हम्म। हम्म।
पर जैसा मैंने कहा कि कोविड के टाइम की खबरें ने खबरों ने मुझे थोड़ा परेशान किया, उस तरीके से मैं बहुत ज़्यादा अटैच्ड हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो ह्यूमन नेचर है, आप अगर गृहस्थ जीवन में हैं तो वो अटैचमेंट तो होना ही चाहिए, वरना फिर प्यार रहा कहाँ आपके अंदर।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन वो हावी नहीं होना चाहिए। Spirituality is आपकी लाइफ में ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए जो आपको आगे बढ़ने से रोक दे, एक अच्छी आ, सोच से कि
हम्म। अब थोड़ा डीप डाइव करते हैं इस सवाल को। सवाल एक्चुअली ये है because ये हम सब मानते हैं, हम जानते भी हैं कि हम पैदा होते नहीं होते कोई गारंटी नहीं थी, लेकिन मरना तय है, शाश्वत सत्य है इससे बड़ी सर्टेन चीज़ कोई है ही नहीं।
जी। हम्म।
आप जाओगे ज़रूर। तो आप इतने ज़्यादा अटैच्ड हो, अगर मैं ऊपर वाला ना करे कि ऐसा कभी हो, बट एक ना एक दिन सबके लाइफ में होता है, जो आया वो जाएगा।
हम्म।
आपको नहीं लगता वो अटैचमेंट आपको कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा दुख देगा बाद में जब वो हम्म।
नहीं, क्योंकि मुझे वो पता है। सी Spirituality, जब अब गीता जी में एक बात आती है, भगवान कहते हैं कि सत्य को जानना।
हम्म।
इसका अब देखिए, गीता बताई किसको जा रही है, Detachment के बारे में किसको बताया जा रहा है, Spirituality के बारे में किसको बताया जा रहा है, जो राजा बनने वाला है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उतनी लग्जरी में तो कोई नहीं रहता जितनी लग्जरी में पांडव या कौरव रह रहे थे।
हम्म।
राज्य था पूरा उनके पास।
हम्म।
तो अगर, और उसके बाद भी मिला है, जीते ही है वो, राज्य किया ही है उन्होंने।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सब कुछ छोड़ देना ये Detachment नहीं है, ये वैराग्य नहीं है, या ये Spirituality नहीं है।
हम्म। ओके। हम्म।
उसमें रहकर उन चीज़ों को समझना, पर सत्य को जानकर, जैसे आपने कहा कि सत्य है सब जाएंगे, पता है, जिस दिन आएगा उस दिन भी आप बौखलाएंगे नहीं, क्योंकि कहीं ना कहीं सबकॉन्शियस माइंड में आपको पता है कि आएगा ये दिन।
हम्म। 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 हम्म।
आप दुखी होंगे, जैसा मैंने कहा इमोशंस है, that is very natural, आपको समय लगेगा उससे ओवरकम करने में, that is very natural.
हम्म।
पर आप ये बोल देंगे ये तो हो ही नहीं सकता, that is not natural.
Hmm.
I know that, But that does not mean कि मैं उस चीज़ को लेके अपने इमोशंस को खत्म कर दूं, क्योंकि वो हो नहीं सकता, वो एक ना एक दिन बाहर आएगा।
hmm. हम्म।
तो इमोशंस को दबाना नहीं चाहिए, जो है वो सामने है, but that does not mean कि मुझे सच नहीं पता।
हम्म। हम्म।
फॉर एग्जाम्पल, जब हम बोलते हैं संसार सच नहीं है, उसका मतलब क्या है कि टेम्पररी है, करियर है टेम्पररी है, फेम है टेम्पररी है, मनी है टेम्पररी है, पर इसका मतलब मैं कमाऊं नहीं, नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
एक अच्छी लाइफस्टाइल के लिए चाहिए आपको, आपको फेम आपको मिल रहा है तो ये एक पावर है कहीं ना कहीं बदलाव लाने का भी, कि आज अगर आप मुझे बुला रहे हैं, मैं इतनी बातें कर रही हूँ, क्यों?
हम्म। हम्म।
क्योंकि एक फेम है और आपको पता है कि मैं जो बात बोल रही हूँ वो कई और लोग भी बोल सकते हैं, पर उनके पास वो फेम का पावर नहीं है, तो लोगों तक पहुंचेगी नहीं बात।
हम्म।
तो ये एक तरीके से एक टूल है चेंज लाने का, ये भी ज़रूरी है पर टेम्पररी है, मुझे पता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो किसी दिन चला गया तो मैं बौखला नहीं उठूंगी, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे पता था कि ये सब टेम्पररी है। तो ये सच जान के आप लाइफ जिए, सारी मौज मस्ती करिए, अपनी इच्छाएं पूरी करिए, पैसा कमाइए, घूमिए फिरिए, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करिए, सच जान के सब टेम्पररी है।
हम्म।
परमानेंट मेरे लिए सिर्फ भगवान है।
हम्म।
वो हम नहीं थे तो भी है, हम हैं तब भी है, हम चले जाएंगे तब भी रहेंगे। तो ये सोच जिसकी है वो वैराग्य लेके रखा है, वो Detachment फॉलो कर रहा है, क्योंकि उसको सच पता है दिमाग में।
हम्म। हम्म। हम्म।
मृत्यु पे थोड़ा और डीप डाइव करते हैं। हमारे इंडिया में क्या है ना, मतलब we can say कि विश्व में होगा मे बी, पर भारत में ऐसा होता है कि अगर कोई शव यात्रा जा रही है तो जनरली माँ बाप अपने बच्चों को अंदर ले जाते हैं, वो शाश्वत सत्य देखने देते नहीं है, मृत्यु के बारे में बात करने नहीं देते। जब बात होती है तो you know darkness आ जाती है, अंधेरा सा छाने लगता है, मतलब मृत्यु के बारे में बात क्यों हो रही है।
हम्म
तो आपको नहीं लगता कि जब इतना बड़ा शाश्वत सत्य है जो एक सर्टेन चीज़ है, उसके बारे में हमारे मन में फोबिया भरना वो कितना तक जायज़ है?
बहुत गलत है।
हम्म।
और अगर आप स्क्रिप्चर्स पढ़ें तो आपको मृत्यु के बारे में तो पढ़ाया ही जाता है, ये सबसे बड़ा सच है, बताया ही जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वही है कि क्योंकि हम अपने स्क्रिप्चर्स से भाग रहे हैं, हम सच से भाग रहे हैं, और इसीलिए हम झूठ की ओर इतने बढ़ते जा रहे हैं कि जब सच का सामना होता है, mental pressure, stress, anxiety, panic attacks, depression सब आता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्यों? वो सच का सामना है आपका।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल मैं हमेशा कहती हूँ, लोग कहते हैं कि बदलाव क्या है कि आप लोगों को बोलिए ऐसा मत बोलो, ऐसे मत करो, बट आप ये नहीं छोड़ सकते या ये बदल ही नहीं सकता।
हम्म। हम्म।
भगवान को आज तक लोग गलत बोल रहे हैं कि कंप्लेन तो उनकी भी हो रही है, बुराइयां तो उनकी भी हो रही है, तो आपको लगता है आपकी नहीं होगी?
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
बिल्कुल होगी।
हम्म।
ये चेंज कभी आ ही नहीं सकता कि 101% दुनिया में सब ठीक हो चुका है, कुछ भी गलत नहीं है, ये हो ही नहीं सकता।
हम्म। हम्म। हम्म।
सही गलत ये बैलेंस है, ये चलता ही रहेगा।
हम्म। हम्म।
ये आप पर हावी ना हो, ये आपका काम है।
हम्म। ट्रू।
ये सच को जानना आपका। तो वहीं पर है कि जब जो मृत्यु की बात है या सच की बात है, ये जानना ज़रूरी है और इसीलिए ज़रूरी है आप स्क्रिप्चर्स पढ़िए।
हम्म। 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 हम्म।
गीता जी आज सबके घर में रखी होगी, श्रीमद् भागवत आज सबके घर में रखी होगी, रामचरितमानस रामायण सबके रखी होगी, पर हम उसको बस सजा कर भगवान की तरह रख देते हैं, पढ़ते नहीं हैं।
हम्म। हम्म। पढ़ते नहीं। हम्म।
अगर आप उसको पढ़ने जाए तो आपको ऐसी ऐसी बातें पता चलेगी जो आपको सच से बचा, सच के सामना कराएगी और झूठ से बचाएगी।
हम्म। ट्रू।
जब आप श्री राम की बात करते हैं, जब आप श्री कृष्ण की बात करते हैं, इनकी लाइफ में जितनी प्रॉब्लम्स आई जो भगवान खुद है, जब इनकी आई तो यही सीख मिलती, जब इनकी आ सकती है तो मैं कौन, मैं कौन हूँ, मेरे तो आएगी ही आएगी।
हम्म। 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 ट्रू। हम्म।
पर इनके आने के बाद भी इन्होंने अपनी जो स्माइल है नहीं छोड़ी, इन्होंने सही का रास्ता नहीं छोड़ा, इन्होंने धर्म नहीं छोड़ा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सब आपको स्क्रिप्चर से पता चलता है। तो क्योंकि हमने ये सब बंद कर दिया है तो इसीलिए हम झूठ की ओर इतने बढ़ते जा रहे हैं कि अब एक टाइम आएगा जब उससे बाहर निकलना मुश्किल हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
इसीलिए आपको कि आपको घर के अंदर डाल दिया जा रहा है या आपको चुप रहने बोला जा रहा है, ये सब बात मत करो, ये अच्छा नहीं है।
हम्म। हम्म।
अच्छा, जो सच है वो अच्छा नहीं कैसे हो सकता है?
हम्म।
ये तो दुनिया का सबसे बड़ा सच है कि जो कहते हैं ना कि जो पैदा हुआ है वो बड़ा होगा कि नहीं, शादी होगी कि नहीं, बच्चे होंगे कि नहीं, पढ़ेगा कि नहीं, कुछ पता नहीं है सामने वाले को, पर मरेगा कि नहीं ये तो पता है कि मरेगा।
एग्जैक्टली। हम्म। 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 हम्म।
ये अल्टीमेट ट्रूथ है।
हम्म।
अल्टीमेट ट्रूथ को अगर आप छुपा के रख रहे हैं तो सोचिए जो सबसे बड़े सच को ही छुपा रहा है वो कितने सच को छुपाएगा, छोटे छोटे सच भी छुपेंगे।
हम्म।
तो इंसान तो पूरी तरीके से एक आ, आ, क्या कहते हैं, इमेजिनरी वर्ल्ड में जी रहा है, और इसीलिए जब उसके हिसाब से नहीं होता तो वो बौखला उठता है।
हम्म, ट्रू। हम्म। हम्म।
ये सब रीज़न है उस बौखलाहट का।
हम्म, थोड़ा और एक सवाल मेरे दिमाग में अभी आ रहा था, मैंने सोचा आपसे पूछता हूँ। क्वेश्चन ये है, आपको थोड़ा समय शायद नहीं मिलता है, बट ये जो सामने दिख रहा है आपको ये टीवी, उसमें आजकल यूथ को नेटफ्लिक्स की, अमेज़न प्राइम की आदत डल गई है, पर उसमें जो परोसा जा रहा है, अ, बहुत सारे हमारे हिंदू धर्म के गुरु हैं, देखो अ, गुरु हैं, पर अ, वहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि वो जो दिखा रहे हैं वो सच है। तो वेब सीरीज़ के थ्रू जिस तरह से हमारे हिंदू धर्म को दिखाया जाता है, बहुत सारे घोटाले दिखाए जाते हैं कि भाई आश्रम एक सीरीज़ थी, या फिर बहुत तीन चार अभी कल्ट नाम से एक सीरीज़ आने वाली है जो कि ये दिखाता है कि हिंदू धर्म में जो आश्रम होते हैं या जो गुरु होते हैं वो pakhandi होते हैं। जब ये सब परोसा जा रहा है हमारे यूथ को, और तो उनको उनको यकीन कैसे होगा? मतलब आपको कभी टेंशन नहीं होती इस चीज़ को लेके कि ये सब क्या है? मतलब आपको, because आपने एज अ करियर चूज़ किया है इसे, और दूसरा आप यूथ को एम्पावर भी करना चाहते हैं इस इस तरीके से, लेकिन दूसरी तरफ बॉलीवुड है या फिर ये लोग जो पैसा कमाना चाहते हैं वो एक दूसरा ही एंगल दिखाते हैं, वहाँ पे इनसिक्योरिटी फील नहीं होती?
नहीं, बुरा लगता है टू बी वेरी ऑनेस्ट जब गलत चीज़ें दिखाई जाती है कि मैं किसी पर्टिकुलर वेब सीरीज़ के बारे में बात नहीं करूँगी, पर गलत दिखाया जाता है, ये एक्सेप्ट करने में मुझे कोई भी डर नहीं है।
हम्म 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 हम्म
कई जगह गलत दिखाया जाता है, कई जगह इनसेंसिटिव जोक्स दिए जाते हैं और ये बहुत बुरा लगता है।
हम्म
तो ये कहीं ना कहीं आप, क्योंकि जैसे मुझे लगता है कि आप खुद ही मजाक बनाते हैं।
हम्म सही बात है।
आप ऐसे कई लोगों को देखेंगे जो खुद इस रिलीजन से है, हिंदू है, और वो भी मजाक बना रहे हैं।
ट्रू।
तो मैं अपनी कथाओं में भी कहती हूँ, जब तक आप इज्जत नहीं करेंगे कोई और कैसे करेगा।
ट्रू।
मैं नहीं कहती आप वायलेंट हो जाइए, आप उस मजाक का हिस्सा मत बनिए।
हम्म हम्म ट्रू।
जो अब कोई सामने वाला मजाक कर रहा है तो आपको हंसाने के लिए तो कर, आप मत हंसिए, वो जोक चेंज कर देगा।
हम्म हम्म
पर आप कंट्रीब्यूट कर रहे हैं इस चीज़ में, आप कंट्रीब्यूट कर रहे हैं इसीलिए इसको बढ़ावा मिल रहा है।
हम्म बढ़ावा मिल रहा है।
आप कंट्रीब्यूट करना बंद कर दीजिए, बढ़ावा बंद हो जाएगा।
हम्म
दूसरा, जब यूथ की बात आती है तो मैं हमेशा एक चीज़ कहती हूँ कि कई बार जब वो ऐसे नाम लेते हैं जिन्होंने गलत किया होगा, तो गलत कहाँ नहीं है।
हम्म एग्जैक्टली।
आप इसको ऐसे जनरलाइज कर देंगे कि एक किया तो पूरा ही गलत है, दैट्स रॉन्ग.
हम्म हम्म
तो फिर तो वही है जब आपके parents आपके साथ कंपैरिजन करते कि एक बच्चा तुम्हारा एक दोस्त गलत है, तुम भी सब गलत हो गए, वो गलत है तो सारे के सारे, आपको बुरा लगता है कि नहीं कि आप कंपेयर क्यों करते हैं, आप सबको एक ही कटघरे में क्यों खड़ा कर देते हैं, सबके अपने अपने, तो, तो वो चीज़ आप दूसरी जगह क्यों नहीं करते?
हम्म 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 ट्रू।
ऐसे बहुत लोग हैं जिन्होंने पूरी लाइफ स्पिरिचुअलिटी को दी है, Religion को आगे बढ़ाने में दी है, अच्छी बातें सिखाने को दी है।
True.
जस्ट because आपको बताया नहीं जा रहा क्योंकि उसमें इतना मसाला नहीं है, एंटरटेनमेंट नहीं है, that does not mean.
Hmm. Hmm.
और ये आपकी खुद की सोच होनी चाहिए, क्योंकि ये चीज़ आपके साथ जब होती है आपको बुरा लगता है कि कंपैरिजन क्यों हो रहा है, एक का नाम लेकर सबको क्यों गलत ठहराया जा रहा है, या एक किसी यूथ ने गलत काम कर दिया तो सबको क्यों गलत बोला जा रहा है, ये आपको भी तो लगता है।
Hmm. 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 True.
तो वो चीज़ आप दूसरों पे लागू क्यों नहीं करते?
Hmm.
तो प्रॉब्लम यही है कि जब बात हम पे आती है तब हमको बुरा लगता है, अदरवाइज हम मजाक ही समझते हैं। तो ये चीज़, और ये भी पेरेंटिंग पर है। पेरेंटिंग मेरे लिए एक आर्ट है, इतना ईजी नहीं है।
Hmm.
आप एक जनरेशन तैयार कर रहे हैं, आप सिर्फ अपने बच्चे नहीं तैयार कर रहे, आप आगे की पीढ़ी तैयार कर रहे हैं।
Hmm. True. True.
तो आपको बहुत सोच समझ के चीज़ें करनी पड़ेगी। तो कई बार बच्चे आते हैं क्वेश्चंस लेकर, पर parents को आंसर नहीं पता।
Hmm. Hmm. हुँ, पर मैं मैं कभी-कभार मैं खुद ही हैरान रह जाता हूँ, बहुत सारे ऐसे मतलब हिंदू धर्म से ही हैं और हिंदू धर्म को समझ ही नहीं पाते। मुझे ऐसा कभी-कभार लगता है कि हम लोग बहुत सॉफ्ट टारगेट है हिंदू धर्म। मतलब हमें कोई भी और हमें ये सिखाया जाता है कि आप बहुत ज़्यादा टॉलरेंट हैं, आप हमें धैर्य बहुत है, हम मज़ाक उड़ाएँगे, आपको रिएक्ट नहीं करना है। कैसे पॉसिबल है?
नहीं नहीं, धैर्य बहुत है।
हाँ।
एग्जैक्टली, आप रिएक्ट, अब अब देखिए रिएक्ट, जैसा मैंने कहा कि मैंने आपको वायलेंट होने के लिए नहीं कहा, मैंने अभी तो बहुत धैर्य की बात है कि मैं हंस नहीं रही हूँ, मैंने आपको बोला ये मजाक नहीं था, it's not funny.
हुँ। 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 हाँ। हुँ, हाँ। हुँ। हुँ, true, True.
मैंने बहुत पोलाइटली बोला है, पर मैंने बहुत फर्मली बोला है, पर बोला है।
ट्रू। पर बोलना पड़ेगा। हुँ।
That's necessary.
हुँ।
आप इस डर में कि नहीं कोई बात नहीं, हंस देते हैं, कुछ नहीं होता, आप अपनी ही बेइज्जती कर रहे हैं।
हुँ, हुँ। हुँ।
आपके जैसे देश है, लोग जब कहते हैं ना कि देश के बाद, आप अपने ही देश की बेइज्जती कर रहे हैं जब आप देश के लिए कुछ अच्छा नहीं कर रहे।
हुँ। ट्रू।
अब फॉर एग्जाम्पल अगर आप गंदगी भी फेंक रहे हैं और आपको लगेगा जिसका काम है वो साफ करेगा, ठीक है, लेकिन जब देश का नाम आएगा तो सिर्फ उसके लिए देश नहीं होगा, देश तो आपका भी होगा।
हुँ। हुँ। True, true.
तो कहीं ना कहीं आप अपने ही देश को खराब कर रहे हैं, तो वैसे ही आप अपनी ही संस्कृति को खराब कर रहे हैं, आप अपने ही धर्म को खराब कर रहे हैं जब आप उसके लिए खड़े नहीं हो रहे हैं।
True. एग्ज़ैक्टली.
और खड़े होने का मतलब, जैसे मैंने हमेशा कहा जो है ना कि टॉलरेंट, एग्जैक्टली आप वायलेंट मत होइए, आप गालियां मत दीजिए, पर आप उस मजाक का, उस गलत चीज़ का हिस्सा मत बनिए और बोलिए कि ये गलत है, और एटलीस्ट मेरे सामने तो मत करो भाई ये सब।
Hmm. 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 Oppose ट्रू. ट्रू.
मुझे ये सब चीज़ कोई मजाक नहीं लगता और ना ही मुझे ये चीज़ कोई मजाक सहने वाली भी बात लगती है।
Hmm.
क्योंकि टू बी वेरी ऑनेस्ट, एक जनरल बात समझिए, मजाक क्या है जब दोनों हंस रहे हैं, जब एक को दुख हो रहा है और एक हंस रहा है तो ये मजाक हो ही नहीं सकता।
Hmm. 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 Hmm.
और किसी कौन सेंसिटिव है नहीं है, ये चलो आपको टॉपिक्स नहीं पता, पर भगवान तो सबसे सेंसिटिव टॉपिक है, क्योंकि उससे भावनाएं जुड़ी है लोगों की, उम्मीदें जुड़ी है।
Hmm. Hmm. True, true. True.
हो सकता है आप इतना नहीं मानते या मैं, पर कोई थर्ड पर्सन होगा उसकी ज़िंदगी ही भगवान है, उसको कितनी तकलीफ होगी ये चीज़ देखकर।
Hmm. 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 True.
आप इतने इनसेंसिटिव कैसे हो सकते हैं ये जानते हुए कि ये सबसे सेंसिटिव बात है, लोगों की उम्मीदें इससे जुड़ी है, ज़िंदगी इससे जुड़ी है, भावनाएं इससे जुड़ी है, इतनी सारे इमोशंस जुड़े हैं, और आप एक मजाक कहकर कहते हैं कि मजाक लेना नहीं आता।
Hmm. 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 Hmm.
मजाक के लिए बहुत टॉपिक्स है, बी क्रिएटिव प्लीज़।
Hmm.
किसी की भावनाओं के साथ छेड़छाड़ करके आप मजाक नहीं कर सकते, that's wrong. And मैं ये सबके लिए कहती हूँ, आप पर्टिकुलरली हिंदू धर्म क्योंकि मेरा है तो मुझे ज़्यादा तकलीफ होती है, पर जनरली अगर आप किसी और धर्म के भी मजाक उड़ाइए मैं नहीं हंसूंगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये मैं क्यों करूँगी?
हम्म।
क्योंकि मैं ये वापसी आपसे चाहूँगी
बिल्कुल सच।
कि देखिए मैंने इज्जत की है, आप भी इज्जत करिए।
हम्म। हम्म, ट्रू।
क्योंकि ये मैं वापसी आपसे, तो ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ अपने धर्म के लिए हूँ कि आप किसी और के धर्म को, तो मुझे लगता है कि यार किसी के भगवान का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, that's wrong.
हम्म। exact Exactly.
तो ये सबके लिए है क्योंकि सबको ही इमोशंस लेकर बैठते हैं, पर ये आपको समझना पड़ेगा कि यार मेरे इमोशंस है तो सामने वाले के भी होंगे, सामने वाले के तो तीसरे के भी होंगे।
हम्म। हम्म। एग्जैक्ट। हम्म।
ये सोच, जैसा मैंने कहा बी काइंड, इसमें पैसे नहीं लगते।
हम्म।
ये बहुत ही सिंपल सी बात है कि थोड़े से दयालु हो जाइए और कुछ भी कहने से पहले सोचिए कि क्या ये जनरल बात है या इससे तकलीफ भी हो सकती है लोगों की।
हम्म। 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 हम्म।
ये सोच इस दुनिया को बहुत बेहतर बना सकता है।
हम्म। जया जी, अभी तक का कॉन्वर्जेशन बहुत अमेजिंग रहा, बहुत कुछ सीखने को मिला। अब जो अगला सवाल है मेरा वो Self confidence को लेके है, because आप जब भी you know पाठ करते हैं, संगत जब आती है, तो मैंने ऐसा सुना कि हज़ारों में लोग आते हैं। तो मुझे ये समझना है, वो आजकल बहुत सारा यूथ है जो लीडरशिप सीखना चाहता है, उनमें सबसे पहली चीज़ स्टेज फियर को दूर करना है, because आपको कहीं ना कहीं जाके बोलना पड़ेगा, अपने आप को रिप्रेजेंट करना पड़ेगा।
जी।
आप में वो क्वालिटी कैसे आई, नंबर वन, कि आप हज़ारों की संख्या में लोगों के सामने बोल रही हैं। दूसरा, कभी ऐसा नर्वसनेस फील हुआ, और अगर हुआ तो आपने उसको कॉन्कर कैसे किया?
अम, दो तीन चीज़ें हैं, जैसे Self confidence की बात करें तो मैं ऑब्वियसली बताती हूँ चीज़ें कि आपको क्या करना चाहिए, parents को क्या करना चाहिए, बच्चों में वो Self confidence आए। मेरी जब बात आती है, नर्वसनेस ऑब्वियसली हुई है, बट वो कभी मुझे भीड़ से नहीं हुई कि इस चीज़ को ले मैं टैलेंट या गॉड गिफ्ट जो कहते हैं ना वो मानती हूँ। मुझे भीड़ से डर नहीं लगता और ये मुझे बचपन से नहीं लगता। का ऑपोजिट है कि मुझे अकेले से लगता है कि अगर आप मेरे पापा को सामने बैठा दें और आप मुझे बोलिए उनके सामने परफॉर्म करो, तो मेरे लिए वो बहुत प्रॉब्लमेटिक होता है कि क्योंकि मुझे पता है कि वो एक ऐसा इंसान है जो सब सही जानते हैं, और जब आपको लग रहा है कि सब सामने खुश है, मुझे पता है कि वो कहीं ना कहीं गलती निकाल चुके होंगे कि ये गलत था।
हम्म।
और हम कथाओं के बाद अभी भी वेट करते हैं कि तो मुझे बोलते हैं आज एक ये गलत बात तुमने बोली, तो he is the only person जो ये चीज़ कर सकते हैं। तो हाँ, उनके सामने मुझे थोड़ा लगता है, बट that is because क्योंकि वो मेरे मेंटोर है और उन, आपको पता है कि वो ही सिखा रहे हैं आपको सब कुछ, पर अदरवाइज़ मुझे भीड़ से इतना डर नहीं लगता कभी भी। पर दैट आई थिंक उसका रीज़न इज़ कि मेरे parents ने वो जो चीज़ें मैं आपको बोल रही हूँ बचपन से करी है कि पहली चीज़ आप बच्चों को रिस्पॉन्सिबिलिटी दीजिए।
हर वक्त ये बोल के बच्चा है बच्चा है, भगाइए मत उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी से, क्योंकि एक ना एक दिन तो रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी और तब वो बहुत डर जाएगा।
हम्म। हम्म।
और अगर वो उस वक्त फेल हो गया तो वो और अंडर कॉन्फिडेंट हो जाएगा कि सही कहा, इसीलिए मेरे पेरेंट्स शायद मुझे रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं देते थे क्योंकि मैं तो लायक ही नहीं हूँ।
हम्म। हम्म।
तो आपको बचपन से उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारियां देने की आदत डालनी चाहिए कि वो छोटे-छोटे काम करे, चाहे वो अपना खुद का काम करना हो, अपनी चीज़ें खुद उठानी हो, अपना बैग्स खुद तैयार करना हो, और गलती भी करने दीजिए और गलती पे डांटिए मत, उनको और सिखाइए कोई बात नहीं, अगली बार इसका ध्यान रखेंगे, या इस ये गलती कैसे ना हो, इस बार नेक्स्ट टाइम इसका ध्यान रखते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
फॉर एग्जाम्पल, मुझसे जब जब गलती हुई है, मेरे पेरेंट्स ने कभी मुझे इस तरीके से रिएक्शन नहीं दिया कि मैं डर जाऊं।
हम्म। हम्म।
उनका रिएक्शन हमेशा सोल्यूशन क्या होगा देखने का था कि अच्छा इसका सोल्यूशन क्या करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, कई बार जब आप नया नया करते हैं आपको श्लोक्स याद नहीं होते जल्दी से, तो मुझे कहते हैं आप लिखो, आप टॉपिक्स लिख लो, आप खाली श्लोक लिख लो कि डे वन के मेरे श्लोक इतने हैं, तो आप लिखो, आपकी नज़र पड़ेगी, फिर धीरे धीरे आपको याद हो जाएगा, जो एक्चुअली हो चुका है कि अब मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती, मैं कुछ नहीं देखती हूँ, सात दिन कब निकल जाते हैं पता नहीं चलता।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो कब हुआ? जब उन्होंने वो किया। अदरवाइज वो मुझे डांट सकते थे कि तुमने याद क्यों नहीं किया, तुमको याद होना चाहिए था, ठीक से पढ़ना चाहिए था, होगा ही नहीं तुमसे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये चीज़ें बच्चों को बहुत डरा देती है।
True.
तो अगर आप उनको कॉन्फिडेंट बनाना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से अपने सामने बनाइए, क्योंकि तब तक आप बचाने को है।
हम्म। हम्म।
आपके जाने के बाद लोग पीछे पड़े हैं गलतियां निकालने के।
True.
एक जितना माँ बाप अपने बच्चों को सेफ फील करा सकते हैं, I don't think कोई भी करा सकता है।
That's true.
पर वो सोच आपके अंदर होनी चाहिए कि मुझे इसका कॉन्फिडेंस बढ़ाना है, तो मुझे इसको सारी गलतियां अभी करनी देनी पड़ेगी।
हम्म। हम्म। True.
I can not wait कि ये बड़ा होगा तब करेगा, या बड़ी होगी तब करेगी, या जब समझदार हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
समझदार तभी बनेगी जब गलतियां करेगी।
True.
समझदारी के सबसे बड़ी की है गलतियां, कि आप जितनी गलती करते हो क्योंकि उससे आपको उतनी सीख मिलती है।
हम्म। हम्म। True.
व्यक्ति अगर सिर्फ सही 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 करता जा रहा है तो वो सीख कुछ नहीं रहा है, क्योंकि अभी उसको लगता है मुझसे जो होता है सही होता है, पर जो गलती करेगा वो सीख रहा है, तो वो अगली बार उसको दोहराएगा नहीं।
हम्म।
और ये सबसे अच्छा लेसन होता है और ये आपके एक्सपीरियंसेस होते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये धीरे धीरे आपको कॉन्फिडेंस की ओर लेकर जाए। तो कहीं ना कहीं ये पेरेंट्स का काम है, दूसरा बच्चों का काम है अपने आप को चैलेंज करते रहना।
हम्म। हम्म।
कभी भी अपने कंफर्ट जोन में मत जाइए।
True.
फॉर एग्जाम्पल, जैसा मैंने कहा कोविड के टाइम अगर मैं चाहती, बाय गॉड्स ग्रेस सब ठीक था, तो हम ये कर सकते थे कि नहीं चलो इतने साल तक आराम भी तो नहीं मिला है, हम कंटिन्यूसली ट्रैवल करते हैं, हम रात रात को ट्रैवल करते हैं, हमको नींद नहीं होती कई बार, कि जब तक ये लॉकडाउन है तब किसी को नहीं पता था 1-2 साल निकल जाएंगे, तब हम कुछ महीने या कुछ दिन ही लग रहे थे कि चलो आराम करते हैं, सिर्फ रेस्ट मोड पे जाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
नहीं, क्योंकि फिर वो एक कंफर्ट जोन हो जाता।
हम्म।
रेस्ट मोड कुछ दिन अच्छे लगते हैं, इतने लंबे समय तक फिर आपको आदत पड़ जाएगी उस चीज़ के लिए।
हम्म।
और फिर कोई अगर कंपटीशन सामने आया, फिर कोई स्ट्रगल सामने आया, फिर कोई चैलेंज सामने आया, तो आप उसका सामना नहीं कर पाएंगे।
ट्रू।
तो कीप चैलेंजिंग योरसेल्फ, नई चीज़ें सीखते रहिए, नई चीज़ें पढ़ते रहिए, कुछ ना कुछ बनाते रहिए।
हम्म। हम्म।
तो इससे भी कॉन्फिडेंस पैदा होता है कि आप कुछ ना कुछ करने के काबिल हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये कई छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो बड़ा Self confidence लेकर आती है। कई बार ना हमारा ध्यान सिर्फ बड़ी चीज़ों पे रहता है और एक्चुअली आपकी हैबिट्स छोटी-छोटी चीज़ों से बनती है।
हम्म। हम्म।
तो वो छोटी चीज़ों पे आप जितना ध्यान देंगे उतनी बड़ी चीज़ें आपके लिए ईजीली होती हो जाएगी।
अच्छा, ऐसा कभी हुआ है आपने आप अ, सत्संग कर रहे हैं या फिर you know भजन कीर्तन कर रहे हैं और अचानक से कोई श्लोक है जो भूल गए आप, ऐसा कभी हुआ आपके साथ में? दिमाग से?
मैं भूल गई, हाँ, मैं फिर पूछ लेती हूँ मैं क्या बात कर रही थी।
हाँ। अच्छा, ऑडियंस से ही।
हाँ, वो बोल देते हैं मुझे। That's normal, that's human nature कि कई बार आप, क्योंकि आपका ध्यान इतनी जगह रहता है और ये कहीं भी हो सकता है।
हम्म। हाँ।
फॉर एग्जांपल मैं मोटिवेशनल सेशन में हूँ और मैं कोई बहुत सीरियस टॉपिक पे बात कर रही हूँ और उतने में मुझे कोई वहाँ से जाते हुए दिख रहा है, तो मेरा ध्यान एक बार के लिए भटक गया, तो मैं भूल गई कि मैं क्या बोल रही थी।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैं लोगों से पूछ रही कि हम कहाँ थे, एंड इट्स गुड कि आपको पता चलता है कि वो भी उस स्पेस पे है कि नहीं।
हम्म। क्या बात है, मतलब एक तरीक हम्म।
अगर वो भूल गए हैं या वो ध्यान नहीं दे रहे तो वो बता नहीं पाएंगे, तो आपको पता चल जाएगा कि आप जो बोल रहे हैं वो लोगों तक नहीं पहुंच रहा या उनके अंदर वो इंटरेस्ट पैदा नहीं कर रहा।
ट्रू।
तो अपने आप आप चीज़ों को पलटने की कोशिश करेंगे। तो ये दोनों तरफा है कि इट्स नेचुरल, मैं भूलती हूँ, कई बार आपका ध्यान भटकता है कहीं पर भी हो, लेकिन वो पूछ लेना अच्छा है, तो आपको पता भी चलता है आप सेम पेज पे है कि नहीं।
हम्म। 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 ट्रू। अच्छा, एक और समस्या है यूथ के साथ, क्योंकि बिकॉज आपको बहुत सारे यूथ देखता है, पेरेंटल प्रेशर इतना ज़्यादा है कि बच्चे सिर्फ यही सोचते हैं कि मुझे किसी भी तरह से सक्सेसफुल होना है। मतलब जो parents की नज़रों में ना, मेरे मेरा बेटा टॉप करेगा, आईआईटी निकालेगा, जेईई निकालेगा, नीट निकालेगा। जब वो एक्सपेक्टेशंस पूरी नहीं हो पाती, सिलेक्शन नहीं हुआ, फेलियर का सामना हुआ, तो डिप्रेशन के साथ साथ बहुत सारे बच्चे you know इतने ज़्यादा डिप्रेस हो जाते हैं कि सुसाइडल थॉट्स आने लगते हैं।
जी।
कितना जायज़ है ये अपने आप को ख़त्म करने का थॉट दिमाग में आना? मतलब मुझे लगता है जायज़ तो बिल्कुल भी नहीं है, बट उससे ओवरकम कैसे करें, थॉट प्रोसेस से बाहर कैसे निकले, आपका इसके बारे में क्या है?
पहला चीज़ जो आपने क्वेश्चन Self confidence का किया था कि उनका कॉन्फिडेंस ख़त्म होता है, और ये कहीं ना कहीं parents की एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है कि बच्चा एक बार पास नहीं कर रहा या कुछ आपको लग रहा है कि वो ध्यान नहीं दे रहा, तो आपके वर्ड्स बहुत आपको केयरफुली यूज़ करने पड़ेंगे, क्योंकि हर दिमाग एक नहीं होता।
हम्म। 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 ट्रू। हम्म।
एक और सबसे बड़ी चीज़ मुझे लगती है कि आज के बच्चों को खास करके दुनिया से उतना फ़र्क नहीं पड़ता जितना parents से पड़ता है।
हम्म। That's true.
कि उनके लिए दुनिया है कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर हाँ आपके घर वाले ऐसे नहीं करना चाहिए, वो तो आपको समझे या वो आपकी सिचुएशन को समझे।
हम्म। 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 हम्म।
तो कई बार कि मैं हमेशा कहती हूँ कि माँ बाप का तरीका गलत हो सकता है, इंटेंशंस गलत नहीं होते।
That's true.
वो इंटेंशन उनका यही है कि आप सक्सेसफुल हो जाओ, वो जब नहीं रहे तब भी आप अच्छे से रहो, आप अपने पैरों पर खड़े।
हुँ। हुँ। हुँ।
एक्चुअली इंटेंशन सिर्फ इतना है, पर उनको लग रहा है कि उनको कठोर होना पड़ेगा, उनको स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा, तो वो आप पे चिल्लाते हैं, वो आपको यूजलेस बोलते हैं, वो आपको डिमीन करने की कोशिश करते हैं, और उनको लगता है कि ये एक तरीका है आपको वापस से काम पे लाने का, पर ये तरीका नहीं होता एक्चुअली।
हुँ। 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 हुँ।
क्यों? द रीज़न बीइंग कि बाहर भी उसको यही सुनने मिल रहा है। जब बाहर जाता है तो लोग उसको नीचा करने के लिए यही काम कर रहे हैं, तो घर पे वो आता है ये सोचकर कि यहाँ तो मुझे समझने वाले हैं, पर जब वो एग्जैक्ट सेम वर्ड सुनता है तो वहाँ वो टूटता है।
ट्रू। हुँ। हुँ।
तो parents को यहाँ समझना होगा कि आपको, क्योंकि वो एज इट इज़ टूटा हुआ ही है कि वो पास नहीं हुआ है, तो आपको और समझाना है कि कोई बात नहीं, ये एग्जाम तुम्हारी ज़िंदगी नहीं है।
हुँ। हुँ। हुँ।
हम करियर को ज़िंदगी बना चुके हैं कि यही मेरी ज़िंदगी है, यही मेरा सब कुछ है।
हुँ।
तो जब आप किसी को सब कुछ का पदवी दे देंगे और उससे हार जाएंगे तो फिर वही है कि आपके पास बचा क्या।
हुँ। ट्रू।
जब उम्मीद ही ख़त्म हो गई हर चीज़ की तो इंसान करेगा क्या?
ट्रू।
तो इसीलिए ज़रूरी है कि पहली चीज़ तो आप उसको ज़िंदगी मत बनाइए, वो एक पार्ट है ज़िंदगी का।
हुँ। हुँ। हुँ।
बाकी आपकी लाइफ में आपके रिलेशनशिप है, आपका परिवार है, आप खुद हैं, आपकी खुशियां हैं, आपकी इच्छाएं हैं, सब कुछ है।
हुँ। हुँ। हुँ।
ये सारे पार्ट्स हैं जिनको सबको बैलेंस करके चलना है, तभी आप हर चीज़ इंजॉय कर पाएंगे।
ट्रू।
कुछ थोड़ा कुछ कम ऐसे चल सकता है, वो प्रायोरिटी है आपकी, पर एंजॉय सब कुछ करना चाहिए।
हुँ। हुँ।
ये मैं अभी भी मानती हूँ कि मैं भी आज जब बैक टू बैक अगर कोई प्रोग्राम्स कर रही हूँ, कथाएं हैं, इवेंट्स है, सब कुछ है, तो कुछ टाइम बाद मैं अपने आप एक ब्रेक लेती हूँ।
हुँ। हुँ।
मेरे लिए वो ब्रेक फैमिली है, तो मैं फैमिली को बुलाती हूँ, हम सब एक साथ गेट टुगेदर करते हैं, हम रहते हैं, और फिर बस वो दस पंद्रह दिन बाद फिर से हम महीनों तक कथाओं में, पर वो दस पंद्रह दिन मेरे लिए बहुत मायने रखते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ।
लेकिन अगर मैं सोचूं कि नहीं कोई चीज़ अब मायने ही नहीं रखता, मुझे तो सिर्फ ये कि यही तो मेरी ज़िंदगी और कुछ बचा ही नहीं है, क्योंकि एक टाइम आएगा जब आपको फैमिली की ज़रूरत होगी, पर क्योंकि आपने सारा समय वहीं दे दिया तो फैमिली अब है ही नहीं आपके पास, तब आप रिग्रेट करेंगे।
हुँ। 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 ट्रू।
एंड ये बहुत नेचुरल बात है कि आप करेंगे।
हुँ। हुँ।
हर चीज़ का एक समय होता है, तो समय के अनुसार उन चीज़ों को समय दीजिए।
हुँ। हुँ।
तो फैमिली के लिए भी कि आप बच्चों को समय दीजिए।
हुँ।
आप ये मत सोचिए कि अरे नहीं अभी तुम पढ़ लो ना, बाद में बैठेंगे साथ में। बाद में आपको नहीं पता, आप बैठने के लिए होंगे, वो बैठने के लिए होगा, ये समय बैठने के लिए होगा, कुछ भी तो नहीं पता।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो वो एक हैप्पी टाइम फैमिली का होना चाहिए, वो भी आजकल नहीं होता।
हुँ। ट्रू।
तो बच्चा कब कहीं पर भी अपना स्ट्रेस उतार नहीं पाता है, उसके अंदर ही रह जाता है, क्योंकि कोई बात करने वाला नहीं है घर में।
ट्रू।
ज़्यादा देर बात करने पर ही parents को लगता है कि अरे जाओ काम करो, तुम खाली क्यों बैठे हो। अरे अगर खाली बैठा भी तो आप बैठ जाइए बात करने, थोड़ी देर ही करिए, दस मिनट ही करिए कि बेटा दस मिनट बात करते हैं अच्छे से, फिर भले ही पढ़ने जाना, पर दस मिनट अपने बात करते हैं।
हुँ। हुँ।
आजकल बच्चे खाना भी रूम में मंगा रहे हैं, ठीक है, और parents को भी लग रहा है कि नहीं पढ़ रहा है ना तो वहीं नहीं, खाना खाते तो आप ठीक से नहीं पढ़ सकते ना, तो एक काम करो उससे छोड़ के खाना फैमिली के साथ आकर खाओ, या आप वीडियो कॉल पे बैठकर खाइए अगर बच्चा बाहर है तो।
बहुत हुँ। हुँ। हुँ।
पर वो टाइम बहुत ज़रूरी होता है कि वो वापस से आपको आपको इमोशन से कनेक्ट करता है।
हुँ। हुँ। ट्रू।
देखिए आप कंटिन्यूसली एक मशीन की तरह काम कर रहे हैं, ह्यू-, ह्यूमन इमोशंस कहाँ गए, वो वापस कैसे आएंगे?
हुँ। हुँ।
वो आएंगे जब आप अपनों के साथ रहेंगे।
ट्रू। हुँ।
तो ये कहीं ना कहीं पूरी तरीके से parents की जिम्मेदारी है।
हुँ।
और दूसरा जो मैं हमेशा कहती हूँ कि ये ज़रूरी नहीं सिर्फ इस टॉपिक के लिए है, किसी भी टॉपिक के लिए, कि बच्चों से गलतियाँ होती हैं।
हुँ।
मैंने कई parents को कहते हुए सुना है कि मेरे लिए इज्जत सब कुछ है, इसको ख़राब मत करना वरना मैं मर जाऊँगा।
बाप रे!
ये है, ये बहुत जनरल बात है।
हुँ।
चलिए मैंने माना इज्जत बहुत ज़रूरी होती है।
ये बहुत बड़ा बैगेज है।
हाँ, ये बैगेज आप सोचिए कि, कि इंसान तो इंसान है, और ये बात parents भी जानते हैं, गलतियां parents ने भी की होगी, लेकिन जब बच्चे से गलती हो जाती है, भूले भटके हो गई कोई भी गलती, अब ये तो श्योर है कि वो आपको तो नहीं बताएगा, क्योंकि अब वो इतना डर गया है कि अब मेरे parents को, तो उसको लगा कि उनको कुछ हो,
हुँ। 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 That's true. हुँ। हुँ।
है ना, आप हम ही कर लेते हैं अब जो उनको कुछ होने से पहले।
समझ गया हूँ। हुँ।
चलिए ये नहीं भी हुआ कि कोई इतने तो स्ट्रांग है कि सुसाइड का रास्ता ना अपनाए, तो वो हेल्प मांगते हैं।
हुँ। ट्रू।
आपको लगता है कि कोई जेन्युइनली उनकी हेल्प करेगा? बाहर का इंसान वो तो अपना फ़ायदा भी लेगा।
नहीं। हुँ।
तो आपके बच्चे किस लेवल के हद तक जा सकते हैं सोचिए, कितना लोग उनको एक्सप्लॉइट कर सकते हैं, कितना उनका फ़ायदा उठा सकते हैं।
हुँ। हुँ।
रीज़न सिर्फ इतना है कि वो आपको बताने से इतना डर रहा है।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो मैं हमेशा कहती हूँ कि आप अच्छी सीख दीजिए, आप संस्कार दीजिए, पर एक लाइन विश्वास का अंत में ये रखिए कि मैंने तुम्हें सब समझाया, तुम सोच समझ के काम करो, गलतियां कम से कम करो, लेकिन अगर हो भी गई तो मेरे पास आना, मैं संभाल लूंगा, मैं बचा लूंगा हर चीज़ से तुमको।
हुँ। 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 हुँ, हुँ।
ये विश्वास जिस दिन parents ने बच्चों के मन में डाल दिया, I don't think कि बच्चे गलतियों से इतना डरेंगे जितना वो आज डरते हैं, गलत स्टेप्स उठाते हैं, एक्सप्लॉइटेड फील करते हैं, लोग उनको उनका फ़ायदा उठाते हैं, ये सब खत्म हो जाएगा जिस दिन उनका और उनके parents के बीच का वो विश्वास जाग जाएगा वापस।
हुँ। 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 That's true. आपको सुन के बड़ा अच्छा लग रहा है और मेस्मराइज़ हो गया हूँ मैं। तो ये भी मैं जानना चाहता हूँ कि हम आपको सुनते हैं, आप बड़े सुलझे हुए विचार हैं आपके। आप किसको सुनते हो? जब आप फ्री होते हो, आपको लगता है कि चलो you know थोड़ा Spirituality को पढ़ लेते हैं या फिर कोई और टॉपिक पे अ, पढ़ लेते हैं, तो आपका गुरु कौन है या आप किसको सुनते हो ज़्यादा?
मैं अपने parents को सुनती हूँ। मेरे लाइफ में आप मैक्सिमम सीख यही सुनेंगे कि मेरे पापा ने मुझसे ये कहा, मेरी मम्मी ने मुझसे ये कहा, क्योंकि ये भी एक रूटीन है हमारा कि हम हर कुछ दिन में एक टॉपिक उठाते हैं और हमारी पूरी फैमिली बैठती है, लाइक हम चारों बैठते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ।
पर क्योंकि मेरी बहन अब अभी उसका उसका अब struggling period चल रहा है, वो सीख रही है।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो पहले वो कहीं और रहती थी, वहाँ उसने क्लासेस की, अब वो कहीं और शिफ्ट हो रही, तो वो थोड़ा, लेकिन फिर भी हम जब भी रहे हम चारों एक साथ बैठते हैं, हम एक टॉपिक उठाते हैं, वो टॉपिक जनरल टॉपिक Spirituality हो गया, पेरेंटिंग हो गया, शादी हो गई, डिवोर्स हो गया, कोई भी फिजिकल रिलेशन कुछ भी हो गया, और फिर हम उस पर डिबेट करते हैं।
हुँ। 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 हुँ।
अब चार दिमाग चल रहे हैं, एक मेरी मॉम का दिमाग है, एक मेरे पापा का है, दोनों की एज अलग है, यानी एक जनरेशन हमसे अलग है, लेकिन फिर भी जेंडर अलग है तो सोच अलग हो सकती है, हमारी जनरेशन अलग है, हमारी सोच अलग है, पर क्योंकि मेरे और मेरी बहन की फील्ड अलग है तो यहाँ पर भी थॉट्स अलग हो गए।
हुँ। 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 या हुँ। हुँ। हुँ।
तो चार दिमाग एक साथ आ रहे हैं।
हुँ। हुँ।
बस इसमें यह है कि हमारा पक्का होता है कि उस एक दो घंटे के लिए भूल जाना किसका क्या किससे रिश्ता है, कि बीच में वो एक दरार ना आ जाए कि ऐसे बात नहीं करना, ये नहीं करना, मुझे ऐसे कैसे बोल सकते हो, कि गलती तो हो सकता है parents की किसी बात पे भी हो तो मैं वो गलती को उजागर कर दूं, या फिर मेरी कोई गलती हो तो वो उसको उजागर कर दे, तो मेरे ईगो को नहीं लगना चाहिए या उनके ईगो को नहीं लगना चाहिए।
हुँ। ट्रू। हुँ।
तो वो उतनी देर के लिए हम भूल जाते हैं कि हम एक दूसरे के कौन हैं और हम उस टॉपिक पे बात करते हैं। तो सोचिए आपको चार थॉट्स मिलते हैं एक ही टॉपिक के, और फिर अपने कमरे में जाके ठंडे दिमाग, और कोई किसी को गलत सही नहीं ठहराएगा, ये सिर्फ डिबेट चल रहा है, जिसके दिमाग में जो आ रहा है वो बोल रहा है।
क्या बात है! हुँ। हुँ। हुँ।
अब सब बैठो अकेले में और सोचो, और फिर उसका कंक्लूजन निकाल के तुमको जो सही लगता है तुम उसको अपने हिसाब से डिसीजन में लो।
हुँ। हुँ। क्या
तो मेरे लिए यही मेरे गुरु हैं जिनको मैं बहुत सुनती हूँ, और आज भी मेरे लाइफ में कोई भी दिक्कत होता है तो मेरा पहला दिमाग मेरे माँ बाप के पास ही जाता है, चाहे वो स्क्रिप्चर्स को भी पढ़ रहे हैं तो कई बार होता है कि मैं रात को भी कई बार पढ़ती हूँ, parents सो रहे हैं, तो मेरे कई आप बुक्स में लिखा हुआ देखेंगे कि किसी श्लोक के पास पापा लिखा होता है, किसी श्लोक के पास मम्मी लिखा होता है, इसका मतलब उनसे पूछना क्योंकि मुझे वो समझ में नहीं आया।
हुँ। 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 हुँ।
तो मेरा पहला इंस्टिंक्ट यही कहता है कि उनसे जाके पूछो।
हुँ।
तो मेरे लिए वही सबसे अभी बड़े ज्ञानी हैं मेरे लिए, जो सब कुछ जानते हैं और जो सबसे अच्छे वे में मुझे हेल्प कर सकते हैं।
हुँ। हुँ। आपकी अ, सिस्टर का ज़िक्र हुआ, आपने भी किया, तो ये भी पूछना चाहता हूँ कि आप इतना फ़ेम गेन कर रहे हैं, आपको लोग जान रहे हैं, पहचानते हैं बहुत ज़्यादा, एक सेलिब्रिटी की तरह हैं आप, उसने आपको बहुत क्लोज़ली देखा आपकी सिस्टर ने, तो उसके दिमाग में ये नहीं आया कि ओ, कितना नाम कर गई है तो मैं भी इस फील्ड में अ, जया के साथ हो जाती हूँ, चलो अ, what's her name by the way?
जी। Chetna.
Chetna, उनके दिमाग में कभी नहीं आया ऐसा?
नहीं, वो अपने ही फील्ड में है, उस वो म्यूज़िक फील्ड से रिलेटेड है, उसे संगीत बहुत पसंद है।
हुँ। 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 हुँ।
और टू बी वेरी ऑनेस्ट, जैसे मेरे आपकी बात हो रही थी कि आप Spirituality पे बहुत बात करते हैं, पर आपकी वाइफ ज़्यादा इंक्लाइंड है, भले ही बात ज़्यादा नहीं करती।
हुँ। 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 हुँ।
तो एग्जैक्टली मेरे और मेरी बहन की तरफ है कि हमारे आ, काम अलग है, मैं ज़्यादा स्पिरिचुअल काम करती हूँ पर ज़्यादा इंक्लाइंड वो है।
हुँ। हुँ।
ओके।
अपने आ, काम से हट के भी वो बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअली इंक्लाइंड है, वो नेचर लवर है, वो एनिमल लवर है, और तो मुझे कई चीज़ें उससे सीखने को मिलती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और हाँ ये है कि हमारे दो रास्ते हैं पर हमारे संस्कार एक हैं, क्योंकि हमारे parents ने हम दोनों को ही वो संस्कार दिए हैं और कभी भी प्रेशराइज नहीं किया कि ये ये काम कर रहा है तो वो वही करेगा।
हम्म। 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 हम्म।
उन्होंने दोनों को ही आज़ादी दी कि आपको जो सही लगता है वो करिए, बशर्ते आपका जो संस्कार है, आपकी जो जड़ें हैं, आपके जो प्रिंसिपल्स हैं, उनको साथ लेकर जाओ और जहाँ जाना है जाओ, लेकिन ये तीन चार चीज़ें हमेशा आपके साथ होनी चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो संस्कार की वजह से उसके मन में कभी नहीं है कि क्योंकि इसको ये फ़ायदा हो रहा है तो मैं भी इस फील्ड में आऊँ, या मैं सोचूं कि उसको फॉर एग्जांपल मुझे कई बार लगता है कि नहीं नहीं उसकी नॉर्मल लाइफ तो उसको तो बड़ा फ़ायदा होगा, तो मैं सोचूं कि हम दोनों में ये चीज़ें नहीं हैं, वो अपने फील्ड में बहुत अच्छा काम कर रही है, उसके बहुत अच्छे आइडियाज़ हैं, हाँ वो मुझे हेल्प करती है, मैं उसे हेल्प करती हूँ, तो हमारा परिवार कहना है जिसमें चार दिमाग हैं पर एंड एक साथ ही आता है चारों का।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो वो संस्कार, वो प्रिंसिपल्स, वो भगवान, वो सत्संग, इन चीज़ों को जोड़ कर रखता है।
हम्म। जब ये पॉडकास्ट स्टार्ट हो रहा था तो हम टीम से सवाल पूछ रहे थे, तो एक टीममेट का क्वेश्चन था जो आपने सुना भी था, तो मैं उससे अभी पूछना चाहूँगा। जब आप पंडाल में बैठ के इतने सारे ऑडियंस को, इतने सारे लोगों को सत्संग देते हैं, उसमें आपकी उम्र से बड़े लोग भी होते हैं बहुत सारे, तो बहुत सारी औरतें हैं, you know, we can say नारियां हैं, उनको सम्मान से कहते हैं। सो वो आपके पास आती हैं, जब आपका पूरा सत्संग सुनती हैं, आपके पाँव पड़ती हैं, तो आपको क्या फील होता है? तब आप you know आप क्या उस वक्त फील कर रहे होते हो, वो एक पर्टिकुलर मोमेंट पे आपका थॉट प्रोसेस क्या होता है, वो जानना चाहते हैं।
ये दो मोमेंट्स है कि पहले जब हम व्यास गद्दी पे बैठते हैं, जहाँ पर बैठकर कथा सुनाई जाती है और जिसको स्क्रिप्चर्स के अनुसार द अल्टीमेट प्लेस कहा जाता है, सबसे ऊंचा स्थान माना गया है, और एक्चुअली वो इज्जत, वो सम्मान, वो पैर पड़ना कहीं ना कहीं मेरे लिए नहीं, उस गद्दी के लिए होता है।
हम्म। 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 ट्रू।
तो जब उस पर रहते हैं तो तब मुझे इतनी आ, मुझे अटपटा नहीं लगता, क्योंकि आ, वो जगह अलग है।
हम्म। हम्म।
जैसे आ, अभी जो मैं आपसे बात कर रही हूँ या उस पर जब बैठकर बात करूँगी, आपको भी दो इंसान लगेंगे और वो मुझे भी नहीं पता वो कैसे होता है।
हम्म। हम्म।
तो एक वो उस जगह की शक्ति है, पावर है, तो उस वक्त मुझे अटपटा नहीं लगता, क्योंकि मुझे पता होता है अंदर ही अंदर कि वो मेरे लिए नहीं, वो इस जगह के लिए सम्मान है।
हम्म। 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 हम्म।
उसे जब नीचे उतरते हैं तो एक भावनाएं तो जुड़ी है सबकी, तो पर मैं कोशिश करती हूँ और मैं हंड्रेड परसेंट मेरे तरफ से जितना हूँ, मैं किसी को पैर पड़ने नहीं देती, क्योंकि पैर पड़ने के लिए वो मेरे से बहुत बड़े हैं।
हम्म। ट्रू। हम्म। हम्म।
हाँ, हम सम्मान करते हैं एक दूसरे का, हम जय श्री कृष्णा करते हैं, हम हाथ जोड़ते हैं, और मुझे उससे नहीं, क्योंकि वो कहीं ना कहीं उस जो बातें मैं उनको बता रही हूँ, जिस तरीके से मैं उनका हेल्प कर रही हूँ, वो उस हेल्प का सम्मान है।
कि आपसे हमने कुछ सीखा है। और जब आप सनातन धर्म की बात करें तो सनातन धर्म में ज्ञान की कोई उम्र नहीं होती।
हम्म। हम्म।
और गुरु यानी जिससे आपको सीख मिला, गुरु बहुत होते हैं। या आज मैं आपसे कुछ सीख रही हूँ तो मेरे लिए आप भी एक तरीके के गुरु हैं।
हम्म। हम्म।
मैं कहीं और जाऊंगी उनसे मुझे एक, एक बात भी सीखने को मिले, वो भी मेरे गुरु हो गए। तो सीखते आप सबसे हैं और जिससे आप सीखते हैं आप उसकी इज्जत करते हैं।
हम्म।
तो वो इज्जत इसीलिए कि उनको शायद वो तीन चार घंटे मुझसे कोई सीख मिली है या उन बातों से कोई सीख मिली है, तो वो उसका सम्मान है।
हम्म। हम्म।
तो मैं उस सोच को लेकर मुझे कोई दिक्कत नहीं है कि जब वो सम्मान करते, पर हाँ मैं अगर व्यास गद्दी से नीचे हूँ तो मैं किसी को पैर नहीं पड़ने देती।
हम्म। हम्म। क्या बात है, क्या बात है। एक और अ, जितना कॉन्वर्सेशन हुआ है अभी तक मुझे समझ में आया है कि आप आध्यात्मिकता में तो हैं ही, लेकिन आप फैमिली पर्सन भी हैं।
जी।
कुछ रूमर्स कभी-कभार उठती हैं आपके बारे में, आपकी शादी को लेके, तो अ, उसमें कितनी सच्चाई है?
हम्म। बिल्कुल सच्चाई नहीं है, वो सिर्फ रूमर्स है। और मैंने ये पहले भी कहा है कि अगर मेरी शादी कभी भी होगी तो मुझसे ही बता दी जाएगी आपको कि वो हो रही है।
हम्म। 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 हम्म।
मेरे चैनल्स है, वेरीफाइड चैनल्स है, और जब भी होगी आपको डायरेक्टली बता दी जाएगी।
हम्म।
पर अदरवाइज सब रूमर्स है, क्योंकि अभी मुझे बहुत कुछ करना है, मेरे बहुत सपने हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ, हम ये भी मानते हैं जब लिखा है तब होना ही है, पर अगर आपके खुद के हिसाब से सोच की बात कही जाए तो अभी ऐसी कोई सोच नहीं है मेरी कि शादी के बंधन में मैं बंध जाऊं।
हम्म। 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 हम्म।
But to be very honest करेंगे, क्योंकि साधु या साध्वी या संत मैं अपने आप को नहीं मानती।
हम्म।
मैं एक बहुत ही नॉर्मल लड़की हूँ, जैसे आप हम सब हैं, अपने घरों में रहते हैं, परिवार के साथ, दोस्तों के साथ, अपनी इच्छाएं भी पूरी करते हैं।
हम्म। हम्म।
एक नॉर्मल लाइफस्टाइल जो होती है हर व्यक्ति की, वो जीते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
पर साथ ही साथ मैं बहुत स्पिरिचुअल हूँ, मैं बहुत रिलीजियस हूँ, मैं भगवान को बहुत मानती हूँ, और शायद इन्हीं के कारण आज जो मैं कर रही हूँ वो है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर अदरवाइज़ क्योंकि मैंने कहा नॉर्मल है तो शादी भी होगी, परिवार भी होगा, सब कुछ होगा, पर अपने टाइम पर होगा।
हम्म।
तो उस टाइम का इंतज़ार करिए और रूमर्स के बारे में ज़्यादा ना सोचें।
ज़्यादा ना सोचें। नहीं, पर एक यूट्यूब चैनल था जो आपके बारे में इस चीज़ को लेके बैक टू बैक वीडियोस बना रहा था, तो अ, वो क्या इंसिडेंट था और उससे उसको कैसे टैकल किया?
हम्म। नहीं, कई इंसिडेंट, यूट्यूब चैनल्स है कई जो व्यूज़ के लिए आप, कभी मेरी शादी अब्रॉड में होती है, कभी इंडिया में होती है, कभी किसी गांव में होती है, कभी बिजनेसमैन के साथ है, कभी पॉलिटिशियन के साथ है, कभी किसी के साथ है।
हम्म। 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 हम्म।
तो जैसा मैंने कहा कि क्योंकि इतने रूमर्स है, काफ़ी रूमर्स फैलते, तो आप खुद ही समझ सकते हैं कि रूमर्स है, ये लाइक्स इत्यादि के लिए लोग करते हैं, जो कहीं ना कहीं जैसा सोशल मीडिया का ज़माना है तो जितना ही अच्छा है उतना इसके डिसएडवांटेजेस, ये दो पहलू है।
हम्म। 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 हम्म।
तो जो डिसएडवांटेजेस है उनकी तरफ मत जाइए।
हम्म।
और जो मैंने हमेशा कहा कि आप लोगों को जज बाहरी बातों से मत करिए, आप उनसे सुनिए उनकी कहानी।
हम्म। सही।
तो मेरे लिए भी जब मैंने आपको कह रही हूँ कि शादी होगी तो आपको बता दिया जाएगा और मुझसे ही बता दिया जाएगा, क्योंकि छुपाने वाली बात नहीं है। देखिए, कोई ऐसे छुपा के नहीं रह सकता।
एग्जैक्टली।
तो जब होगी तब पता चल जाएगा और मुझसे ही पता चलेगा, तो तब तक आप दूसरों पे विश्वास मत करिए।
हम्म। हम्म।
रूमर्स पे विश्वास नहीं करना है, बिल्कुल सही बात है, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा आप। और अब अगला जो सवाल है वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और ये इस सेगमेंट का आखिरी सवाल है, उसके बाद हम लोग अगले सेगमेंट की तरफ चलेंगे। बिकॉज़ आपको लोग अगेन मैं कहूँगा कि आप एक आइडल की तरह हो, तो मुझे लगता है कि आपकी जो दिनचर्या होगी, जो स्केड्यूल आपने अपने लिए डिसाइड किया होगा, वो भी बहुत आइडियल होगा। तो लोगों का इंटरेस्ट होगा इस चीज़ को जानने में कि आप एक्चुअली कैसी दिनचर्या जीती हैं, क्या स्केड्यूल रहता है आपका पूरे दिन का?
देखिए, दो स्केड्यूल्स रहते हैं मेरे, जब मैं इवेंट्स में हूँ, कथाओं में हूँ, सेशंस में हूँ अपने, तो तब एक बहुत ही डिसिप्लिन्ड स्केड्यूल होता है जहाँ हर चीज़ टाइमली होती है, उठना टाइमली होता है, खाना टाइमली होता है, पढ़ाई टाइमली होती है, कथा टाइमली होती है।
हम्म। हम्म।
और तब इतना हॉबीज़ का आई डोंट थिंक सो मुझे समय मिलता है, क्योंकि मेरा दिन काफ़ी निकल जाता है, लोगों से मिलना होता है, मीटिंग्स होती है, हम स्कूल्स जाते हैं, गौशालाएँ जाते हैं, कई जगह जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, बात करते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज होती है। तो एक थोड़ा हेक्टिक भी है पर डिसिप्लिन भी है, जहाँ एक समय तय होता है हर चीज़ का और उससे आगे पीछे नहीं होता। पर जब घर पे होते हैं तो आप एक रेस्ट मोड पे होते हैं, तो दिनचर्या नॉर्मल होती है कि आप एक टाइम पे उठते हैं, आप तैयार होते हैं। फिर उसके बाद मेरे एक दो चीज़ है जो मैं कभी मिस नहीं करती, दैट इज़ मंत्र चैंटिंग, मेरी पूजा। मंत्र चैंटिंग मेरे लिए मेडिटेशन है, तो अगर आप उसका नाम दें कि मेरी मेडिटेशन और मेरी पूजा, ये मैं सुबह भी करती हूँ और सोने से पहले भी करती हूँ। तो नो मैटर व्हाट मैं कहाँ हूँ, ये दो चीज़ें हमेशा होती है। बाकी चीज़ें इधर उधर हो सकती है पर ये दो चीज़ें कभी इधर उधर नहीं होती। तो ये पक्का है। और बाकी फैमिली टाइम होता है। फिर जैसा मैंने कहा कि हम सारी मील्स एक साथ करते हैं और बाकी फिर आप ऑफिस जा रहे हैं, आप मीटिंग्स अटेंड कर रहे हैं, कि घर जाने के बाद भी बहुत काम होते हैं, आपको टीम से मिलना होता है, आपको नए प्रोजेक्ट्स प्लान करने होते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये चीज़ें मिक्सड अप होती है, ये डिसिप्लिन्ड वे में नहीं होती क्योंकि आपको पता नहीं होता। आप जस्ट आए हैं तो आप बैठते हैं, थोड़ा समय लेते हैं बनाने का, तो कोई बहुत अतरंगी सा शेड्यूल नहीं होता मेरा, एक नॉर्मल सा शेड्यूल है जो आप चीज़ें सोचते हैं, क्योंकि बस काम बहुत होता है, अलग-अलग प्रोजेक्ट्स होते हैं, तो आपका दिमाग काफ़ी जगह लगता है। अदरवाइज़ मेरा रेस्ट मोड इज़ फैमिली. क्या फैमिली के साथ रहिए, खाइए, एंजॉय करिए, मूवीज़ देखिए, अच्छी अच्छी मूवी अगर कोई निकल रही है जो अच्छी सीख देती है वो देखिए, बातें करिए, डिबेट्स करिए <laughs> क्योंकि वो भी कम मिलता है। तो ये बहुत ही सिंपल सी, दोस्तों से मिलती हूँ मैं, काफ़ी समय बाद जाती हूँ तो मैं उनको घर बुलाती हूँ या उनके घर जाती हूँ। बाहर जाना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि लोग पहचानते हैं और फिर वो आपके प्राइवेसी में एक तरीके से दिक्कत हो जाती है, तो मैं बाहर थोड़ा कम ही कोशिश करती हूँ, पर हम घर बुलाते हैं, पूरा पूरा दिन एक साथ बिताते हैं, बातें करते हैं। तो बड़ी सिंपल सी दिनचर्या होती है मेरी जब मैं घर पे रहती हूँ।
आप मूवी का जिक्र कर रहे थे, तो लास्ट मूवी आपने कौन सी देखी है और उससे क्या सीखा आपने?
लास्ट मूवी मैंने काफ़ी देर बाद देखी, लेकिन जो मुझे काफ़ी समय पहले देख लेनी चाहिए थी, पर मैं कंटिन्यूअसली बाहर थी और हम चाहते थे कि ये मूवी खास करके हम सब एक साथ देखें, पूरी family, that is Kashmir Files.
हम्म। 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 अरे!
तो हमने लास्ट मूवी वही देखी और सीख तो आप जो हम बात कर ही रहे थे कि आप तो सीख तो बहुत कुछ मिली और बहुत भावुक मूवी है, एक सच को सामने लेकर आ रही है।
हम्म। एग्ज़ैक्टली। हम्म। हम्म।
तो अच्छा लगा बहुत देखकर और अच्छा लगा कि ये सच सामने आया, बहुत समय बाद पर आया।
हम्म। हम्म।
तो लास्ट मूवी हमने यही देखी थी।
हम्म, वो देखने के बाद एक्चुअली मुझे पहली बार ऐसा लगा कि एकदम ये जो हिंदू हैं वे एक साथ आए कि हमें सपोर्ट करना चाहिए, देखना चाहिए।
जी।
अमेजिंग ये सेशन, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये सवाल जवाब का सेशन कभी ख़त्म ही ना हो। बहुत सारे सवाल हैं लेकिन टाइम का कंस्ट्रेंट है। अब इस सेगमेंट को ख़त्म करते हैं, अगले सेगमेंट की तरफ चलते हैं जिसका नाम है रैपिड फायर। और I think आपने जया जी को इससे पहले ऐसे सेगमेंट में कभी नहीं देखा होगा, तो स्टे ट्यून्ड। हम आपसे सवाल पूछेंगे और आपको रैपिडली उसके आंसर देने हैं, है ना।
ओके।
अभी तक हम जितने सवाल पूछ रहे थे बहुत you know answer बिल्कुल रिलैक्स होके दे रहे थे, लेकिन अभी हमें कोशिश करना है कि हम जल्दी से जल्दी आंसर करें।
<laughs> जी। ठीक है।
तो तैयार हैं आप?
हाँ जी।
चलिए। और एक्चुअली मैं बार बार ये बात बोल रहा हूँ कॉन्फिडेंस के लिए। कई बार हम लोग रैपिड फायर राउंड स्टार्ट करते हैं तो जनरली मैं पूछता हूँ उनसे, तो वो लोग यही कहते हैं कि हाँ थोड़ा डर रहा हूँ, लेकिन आप तो ऐसे <laughs> चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल रैपिड फायर का first question, your favourite place.
अच्छा, ये मैं दो है कि आप तीर्थ स्थल बोलेंगे या जनरल फेवरेट प्लेस?
हम्म। आप दोनों में आंसर कर सकते हैं।
वो तीर्थ स्थल में खाटू श्याम जी, जो मैं हर साल जाती हूँ नो मैटर what, और घूमने फिरने के लिए अच्छा time Bombay।
हम्म। जी। हम्म। Bombay, Mumbai।
Yes, Mumbai।
Actually कल मैं गया तो रणवीर से जब बात हो रही थी, भागता दौड़ता शहर है। आपको मुंबई में ऐसी क्या चीज़ अच्छी लगी जो अलाइव लगती है आपको?
हाँ। मुझे एक्चुअली के अलाइव है, मुझे बहुत अच्छा लगता है।
हम्म। अच्छा।
प्लस आई थिंक महाराष्ट्र से मेरा एक नाता है क्योंकि मेरा ननिहाल है महाराष्ट्र, तो वहाँ की भाषा, वहाँ का बोलने का तरीका, वहाँ का खाना, ये सब मेरा फेवरेट है।
हम्म। ओके। हम्म। हम्म।
तो मेरी मम्मी महाराष्ट्र से ही है, नागपुर के पास से, तो महाराष्ट्र की कोई भी जगह हो मुझे बहुत अच्छी लगती है।
हम्म।
पर मेरे मेरे पापा, मेरी बहन, हम लोग सब बॉम्बे से थोड़ा अटैच्ड है।
हम्म।
हमें बड़ा अच्छा लगता है वहाँ का खाना पीना, वहाँ की बोलचाल, वहाँ जो अलाइवनेस है, एकदम सब जागे हुए हैं।
हम्म।
और भाग दौड़, मुझे भाग दौड़ अच्छी लगती है। मुझे एक शांत बैठे रहना अच्छा नहीं लगता, मुझे एक भाग दौड़ अच्छी लगती है, मुझे वो शहर बड़ा अच्छा लगता है
अगला सवाल, आपके हिसाब से अमीर कौन है?
जो खुश है।
अमेजिंग, जो खुश है वो अमीर है, तो खुश रहिए। अगला सवाल, सुंदरता का मतलब क्या है आपके हिसाब?
यूनिकनेस, हर कोई सुंदर है।
यूनिकनेस। हम्म।
मैं कथाओं में ये बात कहती हूँ कि आप जब खूबसूरत या बदसूरत की बात करते हैं, बदसूरत हो ही नहीं सकता क्योंकि भगवान की नज़र में सब ठीक ही ठीक होता है, बैठीक होता ही नहीं है क्योंकि उसने बनाया है, तो वो चीज़ कोई ख़राब बनाएगा ही क्यों?
हम्म। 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 हम्म।
तो सुंदर हर व्यक्ति, इसलिए हर व्यक्ति अपने आप से अलग दिखता है।
हम्म।
ये कितनी सुंदर बात है, सोचिए, ये भी एक बात भी सुंदर है कि सब अलग है, सब अलग दिखते हैं, उनके फीचर्स अलग हैं, उनका बोलने का तरीका अलग है, तो ये भी तो एक सुंदरता है जो उसने बनाई है।
ट्रू। हम्म।
तो अगर उसने बनाई है वो गलत हो ही नहीं सकती।
हम्म। क्या बात है। आपकी फेवरेट बुक?
गीता जी।
आपका फेवरेट फूड?
बेसन चावल।
आपका favourite time pass?
Time pass मतलब I I I don't think so ये वर्ड के साथ वो मैच करेगा।
हम्म।
फैमिली।
आपकी फैमिली में आपका फेवरेट पर्सन?
पापा।
पापा अच्छे हैं तो क्यों हैं? एक शब्द में।
क्योंकि मेरा समय उनके साथ ज़्यादा गुजरा है, क्योंकि हम दो बहनें हैं तो मेरे पेरेंट्स ने जिम्मेदारियां बांट ली थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं जब बहुत ज़्यादा ट्रैवल करती थी तो पापा मेरे साथ रहते थे, मम्मी चेतना के साथ रहती थी।
हम्म। हम्म।
तो मेरा समय मेरे पापा के साथ बहुत गुजरा है। देखिए ये एक दूसरी बात है, पर मैं अगर फीलिंग्स के साथ कहूँ तो मैं अपनी मम्मी से बहुत क्लोज हूँ कि मैं उनके सामने कुछ भी बात कर सकती हूँ, कुछ भी कह सकती हूँ।
हम्म।
ऐसे मैं पापा के सामने भी कह ही सकती हूँ, पर फिर भी एकदम एकदम छोटी से छोटी बात तो वो चीज़ है।
हम्म। हम्म।
पर एक होता है ना कि बेटियों को पापा अच्छे लगते हैं, बस कोई रीज़न नहीं होता, पापा।
हम्म।
तो वो एक बात है कि और मेरा समय बहुत गुजरा है।
हम्म।
मेरी कथाओं में हर वक्त एक चेहरा मुझे हमेशा दिखता है कि वो हमेशा मेरे सामने, कभी ऐसा होता नहीं कि वो मेरे सामने नहीं है। तो पापा।
हम्म। आपकी favourite all time favourite movie जो आपने देखी?
हम साथ साथ हैं।
अरे!
<laughs>
तो अ, हम साथ साथ हैं, तो आपका फेवरेट एक्टर?
मेरा ऐसी कोई फेवरेट एक्टर होता नहीं है, मूवी के अकॉर्डिंग चलता है कि मुझे मूवी अच्छी लगी तो मुझे पसंद आ गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर एक होते ना कि एक एक ऐसे हैं जो सबको ही अच्छे, जैसे अमित जी, कि एक ऑल टाइम ही फेवरेट है सबके, वो कुछ भी करे तो प्यारा ही लगता है, तो उस तरीके से।
हम्म, ट्रू। हम्म, आइकॉनिक।
बट पर्टिकुलरली मेरा कोई फेवरेट होता नहीं है कि कोई काम अच्छा लगा तो उस समय के लिए कि ये मूवी अच्छी है या इस एक्टर का काम अच्छा है या इस एक्ट्रेस का काम अच्छा है, पर ऑल टाइम फेवरेट बोल के ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म। जया नाम किसने दिया?
मेरी दादी ने,
ओके। और Spirituality में आपके कौन से ऐसे धर्म गुरु हैं जो आपको बहुत you know प्रभावित किए?
राजेश्वरानंद जी, मैं उनको बहुत सुनती हूँ। वो अब है नहीं पर बहुत अच्छे लगते हैं मुझे।
क्या बात। हम्म।
स्वामी जी जिनसे मैंने जो मेरी पहली कथा है वो सुनी, स्वामी राम सुखदास जी, और वो भी नहीं है।
हम्म। हम्म।
और एक्चुअली जब मैंने उनकी कथा भी सुनी थी तब भी वो नहीं थे, और I am not sure, पर जितना मैंने सुना है शायद जिस साल मेरा जन्म हुआ उसी साल उनका देहांत हुआ था, तो मैंने उनको कभी नहीं देखा है।
हम्म। हम्म।
मैंने सिर्फ उनकी आवाज़ सुनी क्योंकि उनका चेहरा भी नहीं है, उनकी कसेट्स आती है खाली, तो वो कसेट ही मैंने उनकी आवाज़ सुन के ही अपनी कथा उनकी सुनी थी और मुझे अच्छी लगी थी और मैंने सोचा था कि मुझे ऐसा कुछ तैयार करना है।
हम्म। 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 ऐसे एक धर्म गुरु थे, लीक से हटके उन्होंने बात की, उनको मैं मैं बहुत प्रभावित हूँ उनसे, उनको वर्ड एग्जाइल था ओशो। आपके क्या विचार हैं?
मैंने उनके बारे में इतना अभी सुना पढ़ा नहीं है, एक्चुअली नाम सुना है, पर let's see कि मैं जानूँ उनके बारे में।
नहीं सुना है। हम्म। हम्म। Spirituality में आपकी फेवरेट बुक?
ऑटोबायोग्राफी ऑफ अ योगी।
और अगर Spirituality छोड़ दें तो ऐसा कौन सा फील्ड है जो आपको बहुत you know प्रभावित करता है?
संगीत, क्योंकि मैं भजन भी गाती हूँ।
संगीत। ठीक है, तो आपका अ, अगर हम लोग भजन छोड़ दें, अच्छा पहले भजन पे ही आते हैं, आपका फेवरेट भजन कौन सा है जो आप जनरली गाते हैं?
हम तुम्हारे हैं प्रभु जी।
क्या बात है। और अगर हम भजन ये सेगमेंट छोड़ दें तो उसके अलावा बहुत सारे सेगमेंट हैं, ऐसा कौन सा गाना है जो आपको बहुत अच्छा लगता है?
अ, दो तीन गाने हैं, पर एक गाना जो मुझे बहुत पसंद है That is तुझसे नाराज़ नहीं ज़िंदगी हैरान हूँ।
जी। क्या बात। आप अपनी you know जो कथाएं करते हैं उनमें आप गुनगुनाते हैं, भजन गाते हैं, और हमने सुना है कि आप बहुत अच्छा गाते हैं, तो दो लाइनें हमारे व्यूअर्स के लिए हो जाएं किसी भी भजन की।
जी, मैं अपने जो सबसे पसंदीदा है उसी को गाती हूँ, क्योंकि उसमें एक विश्वास है जो मैंने कहा कि आप जब भगवान पे विश्वास रखते हैं, एक हायर पावर पे विश्वास रखते हैं, तो आप जल्दी से हारते नहीं हैं।
जी। हम्म। हम्म। ट्रू।
और वो विश्वास यही है कि हम आपके हैं, आप हमारे हैं, तो हमको संभालना भी आपका ही काम है।
ट्रू।
हम तुम्हारे थे प्रभु जी, हम तुम्हारे हैं, हम तुम्हारे ही रहेंगे, ओ मेरे प्रियतम। तुम हमारे थे प्रभु जी, तुम हमारे हो, तुम हमारे ही रहोगे, ओ मेरे प्रियतम।
क्या बात है, एकदम सधे हुए सुर लगे हैं, कमाल है। तो ये आपने सीखा कहीं?
जी, मैंने संगीत ऐसे तीन साल सीखा है, पर फिर भी मैं अपने आप को इसीलिए सिंगर नहीं कहती, क्योंकि जो समय मुझे संगीत को देना चाहिए, रियाज के लिए देना चाहिए, वो मैंने नहीं दिया है, कि फिर मैं अपने कामों में लग गई थी।
हम्म। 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 हम्म।
इसीलिए मैं ये कहती हूँ मैं कथाकार हूँ, मैं स्पिरिचुअल स्पीकर हूँ, मैं मोटिवेशनल स्पीकर हूँ, पर मैं सिंगर नहीं हूँ, क्योंकि मैंने उस फील्ड में इतनी मेहनत नहीं की है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब की नहीं है तो आप नाम ले नहीं सकते, पर कोशिश है थोड़ा, मुझे संगीत अच्छा लगता है, खास करके भजन, तो क्योंकि यही मेरा मेडिटेशन है, यही मुझे पीस देता है।
हम्म।
और मैं कभी भी उदास हूँ तो मैं भजन सुनती हूँ, मैं भजन गाती हूँ, और शायद कुछ मिनटों में वो उदासी चली जाती है।
क्या बात है, क्या बात है, तालियां हो जाए यार एक बार। All time favourite female voice?
Lata ji, definitely.
That's true, that's true. All time favourite male voice?
Kishore Kumar ji.
आपके पापा किन के फैन हैं?
मेरे पापा आई थिंक किशोर दा के फ़ैन हैं और रफ़ी साहब के फ़ैन हैं, मन्ना डे साहब के फ़ैन हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो एक्चुअली जो पुराने सिंगर्स थे उनके बहुत बड़े फ़ैन हैं।
हम्म, वो म्यूजिक में हो गया। अगर अ, मैं आपसे पूछूं कि क्या वो आपके फैन है, जब आपको वो देखते हैं तो आपको किस वे से देखते हैं?
बहुत खुशी से। और मतलब मुझे अपने आप को देखना अच्छा नहीं लगता, पर मेरे पापा मेरी मम्मी दोनों को मतलब आज भी यूट्यूब चैनल में जब हम चैनल है जो उसमें अपलोड करते हैं, भजन्स है और वीडियोस है, सभी है, रोज़ सुबह का उनका एक रूटीन है कि वो सुबह उठ के सारे <laughs> वीडियोस देखते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
और मुझे बड़ा अटपटा लगता है कि मुझे अपने आप को स्क्रीन पे देखना अच्छा नहीं लगता, कि मुझे ऐसा लगता है कि वो तो हो गया ना, तो अब <laughs> मुझे मत देखो वापस।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन उनको बहुत अच्छा लगता है और वो बहुत खुशी से देखते हैं।
हम्म।
और एक्चुअली वो ही सब कुछ है मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी यही है जब उनके चेहरे पे वो खुशी आती है, मुझे ऐसा कुछ काम करते हुए देखते हुए जो उनको लगता है कि अच्छा है बहुत।
हम्म। स्कूल टाइम का ऐसा कोई इंसिडेंट जो आपके पापा को आपने बताया नहीं?
ऐसा कुछ हुआ नहीं क्योंकि मैं बहुत ही अच्छी स्टूडेंट थी, पढ़ाई वाइज नहीं, पढ़ाई में एवरेज स्टूडेंट थी, पर क्योंकि मैं काम करती थी और थोड़ा बहुत स्कूल मिस होता था तो एक टीचर्स की नज़र में मैं हमेशा थी।
हम्म। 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 हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता था कि अगर मैंने कोई गलती कर दी तो ये बात तो तुरंत पेरेंट्स तक जाएगी, तो इसीलिए मैं गलतियाँ नहीं करती थी।
हम्म।
मैंने कभी भी क्लासेस जल्दी से बंक नहीं की, स्कूल बंक करना तो बहुत दूर की बात है।
हम्म।
<laughs> तो मैं गलतियों से बचती थी और तो ऐसा कुछ खास है नहीं जो मेरे पापा को नहीं पता हो।
हम्म। हम्म। है नहीं। Favourite politician? इसका आंसर मिलता है।
I think Atal Bihari Vajpayee ji.
क्या बात है, देना चाहिए हमें आंसर। वो हमारे, मुझे लगता है कि जितने भी प्राइम मिनिस्टर हुए हैं, प्रधानमंत्री हुए हैं, उनमें वन ऑफ द बेस्ट थे।
जी।
आपने उनको सुना है, अटल बिहारी वाजपेयी जी?
हाँ जी, मैंने कई बार उनको सुना, उनकी बातें मुझे काफ़ी अच्छी लगती है।
हम्म।
मेरे पापा ने मुझे एक्चुअली सबसे पहली बार सुनाया था और वो मुझे सुनाते रहते हैं, वो कुछ ना कुछ, वो न्यूज़ देखेंगे तो मुझे बैठाते हैं, पर जैसा मैंने कहा मुझे काफ़ी कम समय मिलता है इस चीज़ों का, इसीलिए मुझे इतना पता नहीं होता है कि जनरली क्या हो रहा है, कितना है, पर जितना पता होता है उस हिसाब से तो मुझे वो अच्छे लगते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
मैंने उनको जब सुना और वो सबको अच्छे लगते हैं, मुझे ऐसा लगता है।
हम्म। हमें आज़ादी बहुत मेहनत से मिली है, तो ऐसा कोई क्रांतिकारी, आज़ाद परिंदा भगत सिंह, क्या बात है।
भगत सिंह।
उनका सबसे अच्छी चीज़ क्या लगती है आपको?
डिवोशन, जैसा आप मुझसे पूछ रहे young age में, उस young age में अपने देश के लिए डिवोशन, इतनी देशभक्ति, it's amazing.
That's true. Favourite TV channel?
I don't know, ऐसा कोई फेवरेट नहीं है मेरा, मैं कुछ भी देख सकती, जैसे मैंने कहा ना, मुझे कुछ, मैं अकेली मैं कुछ भी देख सकती हूँ।
Hmm.
कई बार मुझे पता भी नहीं चलता सामने कौन सा चैनल चल रहा है, कि मैं अब बैठी हूँ बस मैं, कि मेरा थॉट्स कहीं और चले जाते हैं।
Hmm.
टीवी तो एज कोई ऐसा कोई पर्टिकुलर चैनल नहीं है कि मैं तो इसी चैनल को ही देखूंगी, कुछ भी चल सकता है।
Hmm. Hmm. Hmm.
बस वो अगर एंटरटेनमेंट पीरियड है तो बस एंटरटेन होना चाहिए, दैट्स इट. तब मैं वो उतना ही दिमाग लेके चलती हूँ कि ये मेरा एंटरटेनमेंट पीरियड है, तो मुझे थोड़ा कभी कोई मजाक हो गया, कोई यूट्यूब चैनल पे मैंने कोई
Hmm.
हंसी मजाक के वीडियोस देख लिए, कभी कोई मूवीज़ के हंसी मजाक के वीडियोस देख लिए, हेरा फेरी <laughs> तो ये सब चीज़ें थोड़ा सा जब हंसने के मूड में तो देख, तो कोई ऐसे कोई पर्टिकुलर चैनल नहीं है।
Hmm. Netflix, Amazon Prime, Sony.
हम्म सब में कुछ ना कुछ अच्छा निक जिसमें अच्छा निकलेगा वो देखेंगे। नेटफ्लिक्स में कोई अच्छी मूवी निकली है, वेब सीरीज़, तो हम उसको देखेंगे।
Hmm. Hmm.
और अगर कहीं और निक प्राइम वीडियो है, कहीं पर भी कुछ निकलेगा जो अच्छा है और मुझे लगता है कि हमें देखना चाहिए तो हम देखते हैं।
Hmm. Hmm. Hmm.
तो वो कोई पर्टिकुलर नहीं हम इसी को देखेंगे, आप जिसमें अच्छी चीज़ निकालेंगे हम उसको देखेंगे, हमारा ध्यान अच्छी चीज़ पर है।
Hmm. Hmm. हम्म। अ, जो हमारी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है बेसिकली वो दो चीज़ों को देखती है। आप एक अच्छे कम्युनिकेटर हो या फिर आप अच्छा दिखते हो तो आपको ऑफर्स आते हैं।
जी।
आप में दोनों क्वालिटीज़ है।
तो आपको कभी अपफ्रंट ऑफ ऑफर आया बॉलीवुड की तरफ से कि चलो आओ अ, कभी ऐसा एज़ सच बिग बॉस में काफ़ी बार ऐसा होता है कि लोग धर्म गुरुओं को बुलाते हैं।
पता नहीं, देखिए टू बी वेरी ऑनेस्ट, हो भी सकता आए हो, हो भी सकता नहीं आए हो, क्योंकि ये चीज़ें मेरी टीम देखती है।
हम्म, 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 ओके।
पर मेरी टीम को पहले ही पता है कि मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है काम करने का, तो हम इन चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान नहीं देते।
हम्म, हम्म। पर अगर कोई धार्मिक अ, फिल्म है जो बनने जा रही है, आप पे ही बन रही है, आप ही को ऑफर आ गया, तो एक्सेप्ट करोगे?
पता नहीं।
<laughs> फ्यूचर प्लान। यहाँ पे हमारा रैपिड फायर सेगमेंट भी खत्म होता है। अब हम अगले सेगमेंट की तरफ चलते हैं, जहां पर I think वो सेगमेंट ऐसा ही है जितना मैं सोच पा रहा हूँ कि मैं आपके सामने एक वर्ड बोलूंगा और अ, उस वर्ड को सुनने के बाद आपका क्या रिएक्शन है या आपके आपके दिमाग में क्या आता है, आपको you know bluntly वो बताना है।
ठीक है।
ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं।
अच्छा, ठीक है।
पहला, भाग्य।
मेहनत,
दूसरा, प्रकृति, नेचर।
पेशेंस,
पैसा,
ज़रूरी,
प्रेम,
अनकंडीशनल,
संतोष,
मुश्किल।
ईगो।
ये वर्ड नहीं कहूँगी, पर इसमें विनाश काले विपरीत बुद्धि मेरे लिए कि जब ईगो आता है इंसान में तो अच्छे से अच्छी चीज़ को भी अंत में ले आता है।
हम्म, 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 ट्रू। देशभक्ति,
ज़रूरी,
समय, खाना।
कीमती, बहुत अच्छा लगता है <laughs> पर खा नहीं सकती, जैसा आपने कहा कि अब आप, आप बाहर रहते हैं, आपको अपने हेल्थ का भी ध्यान रखना पड़ता है, पर बहुत अच्छा लगता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
लाइक खाना इज़ द बेस्ट थिंग, हम खाने के लिए ही जीते हैं।
<laughs> पापा।
सब कुछ,
और जया खुद के लिए।
बहुत कुछ।
<laughs> और फाइनली अगर जया को डिफाइन करना हो एक ही वर्ड में तो वो क्या होगा?
<laughs> एक्सप्रेसिव।
अमेजिंग।
मुझे ऐसा लगता है कि अ, ये कहते हैं ना कि आप सब सबका एक यूएसपी होता है। मुझे ऐसा लगता है कि एक्सप्रेस करने का तरीका मेरी यूएसपी है, चाहे वो गाने में हो, चाहे वो बोलने में हो, चाहे वो भावनाओं को सामने व्यक्त करने में हो।
हम्म, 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 हम्म,
और ये मैं अपने मन से नहीं कह रही कि मुझे इस सामने से लोगों ने ये बात कही है कि अगर मैं कोई ऐसी बात कर रही हूँ जो और भी लोग कर रहे हैं, पर उनको मेरी ही बात अच्छी लग रही है क्योंकि मैं उसको एक्सप्रेस अच्छे से करती हूँ।
हम्म, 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 हम्म,
तो शायद ये कि मेरा एक्सप्रेसिव नेचर कि मैं चीज़ों को एक्सप्रेस बहुत अच्छे से कर सकती हूँ।
हम्म। आखिरी सवाल इसी सेगमेंट में, जिंदगी।
एक्सेप्टेंस, ये गीता जी की भी बात है कि आप ज़िंदगी को एक्सेप्ट करना सीखिए, जैसे सीजन्स है कि आप सीजन्स हटा नहीं सकते।
हम्म, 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 ट्रू।
अब आपको गर्मी अच्छी नहीं लग रही है तो आप क्या बोलेंगे, गर्मी चली जाए, वो चली जाएगी? नहीं।
आप फ़ैन चला देते हैं, आप एसी चला देते हैं, ठंड अच्छी नहीं लग रही तो ठंड थोड़ी चली जाएगी, सर्दी का मौसम तो रहेगा, तो आप कुछ ना कुछ पहन लें।
हुँ, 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 हुँ,
तो ज़िंदगी यही है, एक्सेप्ट करना कि ज़िंदगी बहुत कुछ देगी, ऊंच नीच, इधर उधर, दुख सुख सब कुछ मिलेगा, मुझे करना क्या है उस पर वो देखना है।
हुँ, हुँ, हुँ,
तो जिस दिन ये एक्सेप्टेंस हो गया ज़िंदगी को लेकर कि मुझे ज़िंदगी को एज इट इज़ एक्सेप्ट करना है, चेंजेस मेरी तरफ आएगी।
हुँ, हुँ, हुँ,
आप जैसे अब मान लीजिए, जैसे मैं नेचर के लिए मैंने शब्द का पेशेंस, नेचर क्या है?
हुँ, हुँ,
पेशेंस। अब फॉर एग्जाम्पल किसी को रात अच्छी नहीं लगती तो क्या वो बोल सकता है सूरज को जल्दी उग जाओ?
हुँ,
वो तो अपने ही समय पर आएगा।
एग्ज़ैक्टली।
बीज लगाइए, आप बोल सकते कल पेड़ बन जाओ, वो तो अपने ही समय पर होगा।
हुँ,
तो तुम अपने रिएक्शंस ठीक कर सकते हो।
हुँ,
तो ज़िंदगी भी यही है कि दुख तो आएंगे, अप्स एंड डाउन्स ये लगे रहेंगे, प्रॉब्लम्स आती रहेगी, खुशियाँ भी आती रहेगी, पर अगर तुम इन चीज़ों को अपने ऊपर हावी नहीं होने दोगे, कब?
एग्ज़ैक्ट हुँ, हुँ, हुँ,
जब तुम मान के चलोगे कि ये होगा। तो मैं मान के चलती हूँ कि कुछ भी हो सकता है कभी भी, ये एक एक एक्सेप्टेंस है मेरे लिए, ज़िंदगी माने कुछ भी, कुछ भी हो सकता है, तो मैं रेडी हूँ हर चीज़ के लिए।
हुँ, हुँ, हुँ,
पर अगर यही मैं मान लूँ कि नहीं मेरे ही हिसाब से होगा, मेरी ही प्लानिंग चलेगी, तो वो तो होगी नहीं।
हुँ, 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 हुँ,
क्योंकि ये दो साल ने यही सिखाया कि लोगों ने बहुत कुछ प्लान किया, नेचर ने कुछ और ही प्लान किया, पर जिसने उसको मान लिया वो इस दो साल में ठीक से निकल गए, जिसने ठीक से नहीं माना उनको दिक्कत हुई है, चाहे depression हो, स्ट्रेस हो, जो उनको प्रॉब्लम्स हुई है।
एग्ज़ैक्टली। हुँ, हुँ, हुँ।
तो यही है कि ज़िंदगी को मान के चलो कि ज़िंदगी कुछ भी ला सकती है, पर मैं सामना कर लूँगी। तो मेरी यही सोच है कि जो लाना है सामने लाओ, मैं सामना कर लूँगी।
आखिरी दो सवाल जोड़ना चाहूँगा इसी से रिलेटेड। जिन ज़िंदगी का सबसे कड़वा सच
मृत्यु,
और ज़िंदगी का सबसे मीठा फल?
परिवार।
क्या बात है। मेरा तो मन ये कर रहा है, सच बता रहा हूँ कि कॉन्वर्सेशन कभी एंड ना हो, कभी ख़त्म ना हो, बिकॉज़ फर्स्ट टाइम मुझे ऐसा लग रहा है कि हमने बड़ा पेशेंस के साथ में और बड़ा पैशन के साथ में इस कॉन्वर्सेशन को you know सुना, हमने किया। सबसे पहले तो थैंक यू सो मच, आप यहाँ पर आए और uh, हमें समय दिया और uh, समय के साथ साथ आपकी ज्ञानवान बातें सुनने को मिली और एज अ पर्सन मैं आपको ज़्यादा जान पा रहा हूँ और मुझे लगता है कि अब मैं भी आपका एक फॉलोवर बन गया हूँ। मैं सुनना चाहूँगा और ज़्यादा सुनना चाहूँगा। बट जाने से पहले मेरा एक आखिरी सवाल है और इनफैक्ट वो सभी व्यूअर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी है जो यूथ आपको देखता है, बिकॉज हमें पता है कि you know India 2020 और उसके बाद मुझे लगता है कि हम लोग 2020 के बाद से इंडिया रिवाइंड हुआ है और हम लोग विश्व गुरु की तरफ बढ़ रहे हैं, लोग हमारी तरफ बड़ी अच्छी नज़रों से देख रहे हैं, यूथ बहुत एम्पावर हुआ है। सो, तीन ऐसी सलाह, एडवाइस जो आप आज के यूथ को देना चाहते हो, बिकॉज यही फ्यूचर है, आप क्या देना चाहोगे?
पहली Spirituality, ये दुनिया बदल सकती है ये चीज़, और young age में ये चीज़ बहुत ज़रूरी है कि आप young age में Spirituality को अपना लीजिए।
हम्म। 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 हम्म।
दूसरा पेशेंस, हर चीज़ को इतनी जल्दी पाने का धुन मत रखिए, चाहे वो करियर है, चाहे वो रिलेशनशिप है, चाहे वो प्यार है, चाहे वो पैसा है, कुछ भी है, उसकी भागदौड़ मत रखिए कि ये तो मेरे ही समय पर मुझे मिलना चाहिए, क्योंकि यही चीज़ आपको कर्म योग सिखाता है।
हम्म। ट्रू। हम्म। हम्म।
फल की चिंता का मतलब क्या है कि फल की चिंता मत कर, क्योंकि फल की चिंता जब होती है तब आप एक टाइम पीरियड बांध देते हैं कि ये तो इसमें ही होना चाहिए, नहीं हुआ तब तो मैं छोड़ दूंगा, तो ये गलत है।
हम्म।
तो आप जब कर्म योग देखते तो कर्म करो बस, वो कहीं ना कहीं उसका फल मिलेगा। कई बार ऐसा हुआ है कि मैंने मेहनत कहीं और की है, फल मुझे कहीं और मिल गया, और दूसरों को लग सकता है कि अरे इसको तो ये एक रात में मिल गया, जो एक बात भी सक्सेस कि एक रात की बात लगती है। नहीं, बात तो है कि सालों से उसकी मेहनत चल रही है, वो आपको नहीं दिखी है, लेकिन आपके सामने जब सक्सेस आया तो आपको वो एक इवेंट का सक्सेस लगा कि अरे पहली बार में, उसके पहले कितने इवेंट्स फेल हुए आपको नहीं पता।
हम्म। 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 ट्रू।
तो वही चीज़ है कि वो पेशेंस, लेकिन वो चीज़ें आपको जो सिखा रही है वही आप अपने सक्सेसफुल इवेंट में बोलते हैं।
ट्रू।
आज अगर आपको मेरी बात अच्छी लग रही है तो ये कोई ऐसा नहीं कि पहली बार मैंने बोला और हो गया, मैंने इसके लिए बहुत पढ़ा है, कई बार मैंने गलतियां भी की है, मैंने उन बातों से सीखा है, फिर मैंने उसके बारे में और जाना है, तब जाके आज मैं इतनी बातें कर पा रही हूँ कि किसी को पहली बार में वो बात अच्छी लग रही है।
नहीं। हम्म। हम्म। ट्रू।
पर किसी और को लग सकता है कि अरे देखो पहली बार में ही, अरे इनके लिए तो नेचुरल, मुझे ये चीज़ थोड़ी अजीब लगती है कि ये तो नेचुरल है, हो जाता है, <laughs> लाइक हो नहीं जाता है, I work for it, मैं इसके लिए बहुत मेहनत करती हूँ, तब जाके आपको इतना ईजी लगता है ये चीज़।
हम्म।
उसको ईजी बनाने के लिए मेहनत लगी है, पर वो मेहनत में पेशेंस लगता है कि आप झुंझलाइए मत।
ट्रू। हम्म। हम्म।
तो जैसे एक Spirituality की तो पेशेंस भी एक चीज़ है।
ट्रू।
और तीसरा, spend some time with nature and with humans.
hmm.
मशीनों से थोड़ा कम करके थोड़ा लोगों के साथ समय बिताइए, ये आपके अंदर एक अलग बदलाव लेकर आएगा, जो बदलाव आज नहीं आ रहा क्योंकि हम इन दोनों चीज़ों से दूर भाग रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
कहते ना लोग, कहते मेरा तो इंसानों से पटता नहीं, तुम इंसान हो और तुम्हारा इंसानों से ही नहीं पट रहा, ये तो गलत।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप, मैं मान सकती हूँ टॉक्सिक लोग होते, पर उसको हैंडल करो।
हम्म। हम्म। एग्जैक्टली।
क्यों? क्योंकि आप इंसान हैं, आपका इंसानों से ही पटना चाहिए।
एग्जैक्टली।
तो वही चीज़ है कि आप थोड़ा समय नेचर और इंसानों के साथ थोड़ा ज़्यादा बिताइए, और चाहे वो आपकी फैमिली हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल मैं लोगों के साथ ज़्यादा नहीं बिता सकती क्योंकि मैं इतना ओपन अप सबसे नहीं हो सकती, तो मैं फैमिली के साथ बिताती हूँ, मैं उनसे बात करती हूँ, उनका पॉइंट ऑफ व्यू लेती हूँ, अपना पॉइंट ऑफ व्यू देती हूँ।
हम्म। हम्म।
तो एक कॉन्वर्सेशन कंटिन्यूसली होता रहता है, जगह रहता है कॉन्वर्सेशन।
हम्म।
जिस दिन वो कॉन्वर्सेशन बंद हो जाएगा, रिश्ते ख़त्म हो जाएंगे, आपके अंदर इमोशंस ख़त्म होते जाएंगे, आपको चीज़ें बहुत जल्दी ट्रिगर करने लगेगी।
हम्म।
क्यों? क्योंकि अभी आप किसी से बात नहीं कर रहे और अचानक कभी करेंगे आपको कोई भी बात ट्रिगर कर सकती है।
ट्रू।
तो वो चीज़ों को, तो ये तीन चीज़ें आपके अंदर एक बहुत बड़ा बदलाव ला सकती है और हर फील्ड में आपको हेल्प कर सकती है, लिटरली हर फील्ड में।
अमेजिंग, ओह माय गॉड, बहुत कुछ सीखने को मिला है और अ, मैं खुद आपसे कॉन्वर्सेशन करने के बाद बहुत सारी चीज़ें सीखा हूँ, कोशिश करूँगा इम्प्लीमेंट कर सकूँ। और बस यही फ़ायदा होता है जब आप you know एक छत के नीचे किसी ज्ञानी के साथ बैठ जाएँ तो बहुत सारी चीज़ें सीखने और समझने को मिलती है और बहुत सारे सार समझ में आते हैं। और आपके साथ तो मैंने बहुत सारी चीज़ें समझी हैं और सीखी हैं, इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करूँगा। और इनफैक्ट मैं चाहूँगा कि आपके साथ कभी और एक बार और अ, मौका मिले पॉडकास्ट करने का और बहुत सारे सवाल हम लोग लेंगे, क्योंकि आज तो आज तो टाइम कंस्ट्रेंट और बहुत लंबा सेशन वैसे ही हो गया, बट बहुत सारे सवाल रह गए जो अगली बार कभी कोशिश करेंगे उसको पूरा करने के लिए।
ज़रूर। जी।
लेकिन फिर भी मैं आप लोगों से कहूँगा कि आपको सबसे पहले गाइस, आई थिंक ये सेशन में बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली होंगी, लेकिन एक पर्टिकुलर चीज़ जो आपको बहुत ही अमेजिंग लगी, एक क्वेश्चन जिसका आंसर आपको जया जी से बहुत अमेजिंग लगा, उसे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। दूसरा, आप हैं तो हम हैं, इसीलिए आप लोगों को सिंपली एक काम करना है, इस पर्टिकुलर सेशन को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और शेयर करना है लोगों के साथ, क्योंकि बुरी बातें फैलने में you know efforts नहीं लगते, लेकिन अच्छी बातों को फैलाना ये इसमें बहुत एफर्ट लगते हैं और आपकी मेहनत हमें इसके लिए चाहिए। So please share this particular session और प्यार फैलाइए इसी तरह से, और ज़रूर ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको कौन सा सेगमेंट सबसे अच्छा लगा। और उसके अलावा अगले सेशन में अगर आप चाहते हैं कि जया जी हमारे साथ ज्वाइन करें तो आपके कौन से ऐसे सवाल हैं जिसके जवाब आप इनसे चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इसी तरह के सेशंस के लिए जुड़े रहिए। Till then, thank you so much.